अब ये जो क्वेश्चन है ना दोस्तों, ये एनटीएससी में भी आ चुका है सेकंड फेज में, ठीक है, ये जेईई में भी आ चुका है, नीट में भी आ चुका है, KVPY में भी आ चुका है। तो भैया आप सोच लो, इसने कोई सी एग्जाम नहीं छोड़ी है, है ना, तो ये सब में आ चुका है ये क्वेश्चन। तो, तो चलो करें, कैसे करते हैं देखो। इसने पूछा कि नेट स्पीड क्या होगी जब अब जल्दी से कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखिए, ठीक है। तो पॉइंट नंबर वन कि it is applicable only for conservative forces, ये सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस पर ही एप्लीकेबल रहेगा, पहला पॉइंट, ठीक है। अब लिखिए दूसरा पॉइंट कि नॉन कंजर्वेटिव फोर्स उस सिस्टम के अंदर नहीं लगना चाहिए, अगर नॉन कंजर्वेटिव फोर्स लग रहे हैं तो उनका वर्क डन जीरो होना चाहिए। ये हो गया आपका पॉइंट नंबर टू, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको यहां पर बताया। अब लिखिए पॉइंट नंबर थ्री कि ये एप्लीकेबल तब नहीं होगा जब, तो ये है कि सर अभी आपने बोला था पोटेंशियल एनर्जी होती है सिस्टम की, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी भी लिखते हो आप सर, वो सिस्टम का होता है सर, इंडिविजुअल बॉडीज का नहीं होता, आपने बोला था, सही बात है ना। तो सर अभी जब आपने यहाँ पर लिखा कि एक ब्लॉक को अपन यहाँ से यहाँ पर ले गए, तो सर आपने बोला कि ब्लॉक की जो, जो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी है वो ब्लॉक की आई एमजी। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक, मेरा नाम है आशीष सोनी और आज हम शुरू करेंगे work energy power में लेक्चर नंबर फाइव। तो दोस्तों अभी तक हम लोगों ने work energy power में वर्क से जुड़ी सारी चीजें पढ़ ली थी और लास्ट लेक्चर में हमने वर्क एनर्जी थ्योरम पढ़ी थी जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, और उसके अंदर दस से पंद्रह क्वेश्चंस तो मैंने खुद ने ही करके आपको बताए थे। क्लियर है सबको? चलिए तो दोस्तों अब हम जो पढ़ने वाले हैं वो है एनर्जी। देखिए work energy power में हमारा वर्क वाला पार्ट खत्म हो चुका है, अब हम जो शुरू करेंगे वो है एनर्जी। तो आज दोस्तों हम लोग शुरू करेंगे एनर्जी और एनर्जी के ही बारे में हम चीजें पढ़ने वाले हैं। और जो मेन आपको आज के लेक्चर में पढ़ना है दोस्तों वो है कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, जो कि पूरी एंटायर फिजिक्स में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ये बात ध्यान रखना। अब तुम बोलोगे सर वर्क एनर्जी थ्योरम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने बोला था सर, आपने बोला अभी अभी कि कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो सर हर चीज़ इंपॉर्टेंट होती है क्या? तो देखो दोस्तों ऐसा है, इंपॉर्टेंट ये दो चीज़ें बहुत हैं सच में भी। देखिए मैं आपको दोनों का मतलब भी समझा देता हूं किस तरह से इंपॉर्टेंट है। देखिए वर्क एनर्जी थ्योरम ये किसी भी क्वेश्चन को करने का दम रखती है। वर्क एनर्जी थ्योरम आप कहीं पर भी लगा दोगे आपको आंसर निकाल देगा, ये बात क्लियर है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। वर्क एनर्जी थ्योरम हर क्वेश्चन को सॉल्व करने का दम रखता है, मगर कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी है ना, ये इंपॉर्टेंट क्यों है मैं आपको बताता हूँ। देखिए माना कि कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी सौ में से सौ क्वेश्चन नहीं कर सकता, ठीक है, वो हंड्रेड परसेंट नहीं कर सकता, वो लगभग नाइंटी टू नाइंटी फाइव परसेंट जरूर कर सकता है क्वेश्चन। मगर ये बात ध्यान रखिए कि conservation of mechanical, mechanical energy से जो आप क्वेश्चन करोगे उससे आपकी स्पीड ना बहुत ज्यादा तेज रहेगी as compare to work energy theorem. Question को आप वर्क एनर्जी थ्योरम से भी कर सकते हो, कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी से भी कर सकते हो, मगर कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी से अगर आप लोगों ने करा तो उसमें आपको बहुत सटीकता से आंसर मिलेगा, वो भी कुछ सेकेंड्स में मिलेगा।
क्लियर? वर्क एनर्जी थ्योरम में आप धीरे धीरे आगे बढ़ते हो कि अपने से गलती ना हो और किस किस के वर्क लेना है वो सब अपन को प्रॉपर देखना पड़ता है, वो बात सही है और वो है भी इंपॉर्टेंट क्योंकि वो 100% क्वेश्चन को करने का दम रखता है। मगर अपने पास जो पूरी एंटायर फिजिक्स में क्वेश्चन मिलते हैं ना, तो हर जगह पर अपने को कंजर्वेटिव फोर्सेस मिलते हैं और इसीलिए कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी हर जगह पर, मतलब मैक्सिमम जगह पर काम कर जाता है। ठीक है, जहां पर मतलब ऐसे फ्रिक्शन और एयर ड्रैग वाले क्वेश्चंस ना हो, ठीक है, तो अपना conservation of mechanical, mechanical energy बहुत ही अच्छी तरह से काम करता है दोस्तों। तो आप लोगों से तो भैया एक बात क्लियर कर रहा हूं मैं कि जितना अच्छा अपने को WPE में वर्क एनर्जी थ्योरम रखना है उतना ही अच्छा कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी भी रखना है, ये बात ध्यान रखना। क्लियर? तो दोस्तों अब मैं अपना लेक्चर शुरू कर रहा हूं, है ना। ठीक है, आपको पता चल गया आज हमको क्या पढ़ना है, कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, और उसके ऊपर अपन सारी प्रॉब्लम डिस्कस भी कर लेंगे। क्लियर? चलिए तो दोस्तों अब हम शुरू करते हैं एनर्जी से। ठीक है, तो दोस्तों हमारे पास एनर्जी होती है दो प्रकार की, एक होती है काइनेटिक एनर्जी और एक होती है पोटेंशियल एनर्जी। ठीक है, एक होती है काइनेटिक एनर्जी और एक होती है potential energy. Clear? Potential energy बच्चे अपने पास होंगी दो प्रकार की, है ना, एक होगी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी और एक होगी spring potential energy. No doubt कि और भी तरह की पोटेंशियल एनर्जी होती हैं, है ना, मगर अभी हमें यहाँ पर पढ़ना है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी और स्प्रिंग पोटेंशियल एनर्जी इस चैप्टर के अंदर। क्लियर है? चलिए तो दोस्तों हम लोगों ने काइनेटिक एनर्जी ऑलरेडी पहले ही पढ़ लिया है, है ना, हमने काइनेटिक एनर्जी ऑलरेडी पहले पढ़ लिया है। तो अब हमको यहाँ पर क्या पढ़ना होगा, पोटेंशियल एनर्जी, और फिर उसके अंदर हमको पढ़ना है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी और स्प्रिंग पोटेंशियल एनर्जी। और जब हमारा पोटेंशियल एनर्जी का कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएगा तो अब हम पढ़ेंगे conservation of mechanical energy. Clear है क्या? तो अब हम शुरू करने जा रहे हैं पोटेंशियल एनर्जी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। ठीक है, ध्यान से सुनना, इसको बस समझना होता है अपने को बस। ठीक है, चलिए तो पोटेंशियल एनर्जी शुरू कर रहा हूं, उसके पहले मैं दो डेफिनेशन आपसे पूछ रहा हूं। ठीक है, अच्छा फोर्स कितने प्रकार के हमने बोले थे अभी WPE पढ़ाते समय, तो हमने बोले थे सर दो प्रकार के, एक होता है कंजर्वेटिव फोर्स और एक होता है non conservative force. Conservative force का मतलब क्या होता है सर? तो सर इन फोर्सेस का वर्क डन पाथ पे डिपेंड नहीं करता, ये सिर्फ इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट से मतलब रखते हैं। ठीक है, हम चाहे किसी भी पाथ से चले जाएं हमारा वर्क डन सेम रहेगा, ये होता है conservative force. Non conservative force क्या होता है? तो सर नॉन कंजर्वेटिव फोर्स वो फोर्स होते हैं जिनका वर्क डन अलग-अलग पाथ से अलग-अलग होता है। ठीक है, जो कि इनिशियल और फाइनल पोजीशन पर डिपेंड नहीं करता, वो अलग-अलग पाथ से जाने पर अलग-अलग वर्क डन लगता है। क्लियर? चलिए तो अब हम वापस से आ जाते हैं। तो दोस्तों अब हम स्टार्ट कर रहे हैं पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। तो ये पहले उतार देना, उसके बाद ये स्टार्ट करना पोटेंशियल एनर्जी। और पोटेंशियल एनर्जी के शुरुआत में ही मैं आपसे एक बात बोलूंगा कि पोटेंशियल एनर्जी का शब्द आते ही अपने दिमाग में एक बात बैठी होना चाहिए कि पोटेंशियल एनर्जी सिर्फ और सिर्फ डिफाइन करी गई है कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए, कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए, जिनका वर्क डन पाथ पे डिपेंड नहीं करता। ये बात ध्यान रखना है ना। Potential energy is only defined for conservative forces. तो हमारा पहला पॉइंट तो यही होगा कि पोटेंशियल एनर्जी हमारे पास कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए ही डिफाइंड है। और सर इसको नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए डिफाइन क्यों नहीं करा गया? तो ध्यान से सुनो, क्योंकि इसे नॉन कंजर्वेटिव फोर्स के लिए डिफाइन करना बनता भी नहीं है। ऐसा क्यों? तो ध्यान से समझिएगा, ठीक है। जैसे कि मान लो दोस्तों कि हमने एक पार्टिकल को ए से बी पर ले जाना है, ठीक है, और हम हमारे पास यहाँ पर कंजर्वेटिव फोर्स लग रहा है। तो अब अगर वो कंजर्वेटिव फोर्स लग रहा है तो हम बोलेंगे कि सर आप ए से बी में सीधे चले जाओ, या आप सर ऐसे करके चले जाओ, या सर आप ऐसे करके चले जाओ। आप तीनों रास्ते से जाओगे सर आपका वर्क डन तीनों में ही सेम रहेगा, है ना। मान लो कि सर यहां से आपको, अगर मान लो यहां से आपको यहां पर जाना है और यहां पर इस रास्ते से 20 जूल लगता है, तो आप किसी भी रास्ते से चले जाओ, आपको 20 जूल ही लगेगा, क्योंकि यहां पर कंजर्वेटिव फोर्स लग रहे हैं, ठीक है ना। मैं एक और बार थोड़ा सा अलग से समझाता हूं, सुनो। जैसे कि मान लो दोस्तों कि ये जो मेरा हाथ है ना, इसको मैं पोटेंशियल एनर्जी जीरो डिफाइन कर देता हूं, ठीक है, डिफाइन कर दिया। तो यहां पर ये जो मार्कर है मेरे पास वो पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो गए। अब मैं इस मार्कर को उठा के यहां पर ले जाता हूं, तो मेरे पास इसकी पोटेंशियल एनर्जी मान लो जीरो ये था ना, तो यहां से यहां पर ले आने में मान लो 10 जूल हो जाती है। तो अब मैं किसी भी पाथ से आ जाऊं, यहां से ऊपर जाऊं, वापस आऊं, तीसरी फ्लोर तक जाऊं, वापस इधर आ जाऊं, ऐसे गोल घूमते हुए आ जाऊं ऊपर, तो यहां पर आने पर फाइनली मेरे पास 10 जूल की ही एनर्जी मिलेगी ना इस मार्कर की। इस मार्कर की तो 10 जूल एनर्जी ही मिलेगी ना। सही बात है, इतनी बात समझ में आ रही है क्या? तो यहां पर पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन हो गई, मगर अगर अलग-अलग रास्ते से अलग-अलग आपको एनर्जी डिफाइन करना होता तो आप ये बोल ही नहीं सकते थे। कैसे? ध्यान से सुनो। आपने अभी क्या करा कि इस मार्कर को उठा के यहां पर लाए, अब चाहे किसी भी रास्ते से ले आओ, आपको मान लो 10 जूल का वर्क डन लगा, मगर अब मैं इसी की जगह पर कुछ और बोल देता आपको, है ना। मैं बोल देता कि चलो आपको ए से बी तक जाना है, ठीक है, और आपको एक डब्बे को यहां से घसीट के ले जाना है, ठीक है, फ्रिक्शन लग रहा है आपके पास, आपको ए से बी में ब्लॉक को घसीट के ले जाना है, तो आप ले जाके दिखाओ, तो आप बोलोगे सर मैं तो सीधे ले जाता हूं, ठीक है, एक ऐसे करके ले जाता हूं और एक ऐसे करके ले जाता हूं। तो तुम ये पाओगे कि अलग-अलग जगह से ले जाने पर आपका वर्क डन भी अलग-अलग लगा, तो आपको अलग-अलग कार्य करना पड़ गया, है ना। हो सकता है यहाँ पर आपको 10 जूल लगा हो, मगर यहाँ पर से 20 जूल लगा हो और यहाँ से 15 जूल लगा हो दोस्तों, ठीक है ना। तो यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी का डिफाइन करने का कोई मतलब ही नहीं उठता।
जैसे यहाँ पर हमने क्या है, बिल्कुल कितना साफ सुथरा था ना कि ये अगर पोटेंशियल एनर्जी जीरो है तो अगर मैं इसको कुछ यहाँ पर ले जाता हूँ तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी दस हो गई। अब चाहे किसी भी रास्ते से ले आओ, मैंने तो बोल दिया कि ये एनर्जी दस है तो मतलब हमेशा दस ही रहेगी। अब चाहे तुम किसी भी रास्ते से ले आओ, मैंने बोला ये दस है तो दस रहेगी, इसके ऊपर बोल दिया मैंने ये बीस है तो ये बीस रहेगी, ठीक है। अब चाहे किसी भी रास्ते से आ जाओ, मगर मैं फ्रिक्शन के केस में ऐसा नहीं बोल सकता। क्यों? क्योंकि वो नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस है कि अलग अलग रास्ते से जाऊंगा तो अलग अलग लगेगा। तो अगर मैंने ये बोल दिया कि यहां पर जीरो है, अगर मैंने बोला कि यहां पर जीरो है तो मैं यहां पर ये कभी भी नहीं बोल सकता कि ये दस ही होगा, नहीं बोल सकता मैं। क्यों? क्योंकि अलग अलग रास्ते से भैया अलग अलग आ रहा है एनर्जी। सही बात है क्या? तो इसलिए पोटेंशियल एनर्जी का कॉन्सेप्ट नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस में डिफाइन करने का मतलब बनता ही नहीं है। क्लियर? ये बात अपने को एग्जाम्पल बिल्कुल क्लियर हो गया है ना। तो देखिए अब हम बिल्कुल क्लियर हैं इस बात के लिए कि पोटेंशियल एनर्जी सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए डिफाइन करी जा सकती है, ठीक है, ये हमको क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट पॉइंट पढ़े अपन कि potential energy associated with the system not for individual body. बेटा पोटेंशियल एनर्जी जो है वो हमेशा सिस्टम के लिए डिफाइन होती है, ना कि इंडिविजुअल बॉडी के लिए। ये बात ध्यान रखना। सिस्टम के लिए कैसे? वो इसलिए क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी जब भी हम वर्ड यूज करते हैं तो ये फील्ड फोर्सेस के लिए ही होता है, मतलब फील्ड के लिए होता है, है ना, फील्ड के लिए, जैसे लाइक ग्रेविटेशनल फील्ड है ना, इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड, इलेक्ट्रॉन चक्कर काटता है न्यूक्लियस के, है ना, तो वहां पर भी क्या होता है दोस्तों, वहां पर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन जब चक्कर काटता है तो वहां पर हम बोल देते हैं पोटेंशियल एनर्जी होती है, है ना, minus thirteen point six Z square by N square बोलते हैं, ठीक है। तो वहां पर भी इस तरह की पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन करी होती है। आपने पढ़ा तो है, है ना, आपने ऑलरेडी पढ़ा है ये सब चीज़ें, मगर आपको वो सब याद दिला रहा हूँ, है ना, ये सब आपने पढ़ा है। तो अभी सिस्टम के लिए क्यों होती है तो ध्यान से समझो। तो बच्चों वो सिस्टम के लिए, जैसे अब ये मानो कि ये एक मार्कर है, ठीक है, अब अर्थ इस मार्कर पे ग्रेविटी लगा रही होगी, देखो फील्ड यहां पर है ग्रेविटी, तो ग्रेविटी की फील्ड इस पे फोर्स लगाएगी नीचे की तरफ, तो ये अर्थ को ऊपर की तरफ खींचेगा, क्योंकि एक्शन रिएक्शन पेयर बनना चाहिए न्यूटन्स थर्ड लॉ, ठीक है ना। तो अर्थ प्लस मार्कर का सिस्टम एक अगर मानूं तो ग्रेविटी इसमें इंटरनल फोर्स हो जाएगी, पहली बात तो ये ग्रेविटी एक इंटरनल फोर्स हो गई, क्लियर। और मैंने पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन करी होगी सिस्टम के लिए, क्योंकि अगर मैं इस मार्कर को ऊपर ले गया तो मैं बोलूंगा कि इस पूरे सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी बदली है, मैं ये नहीं बोलूंगा कि इस मार्कर की पोटेंशियल एनर्जी बदली है, ठीक है ना। हालांकि मैं इसके अंदर थोड़ी सी और भी चीज बताने वाला हूं, है ना, मगर इतना ध्यान रखना आप, बस इतना से एक चीज क्लियर रखो। आप तो रट लो ऐसे सीधे सीधे, अगर नहीं समझ में आ रहा तो सीधे सीधे रट लो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि स्टेटमेंट में कभी आ गया तो ये ध्यान रखना। क्या ध्यान रखना है कि सिस्टम के लिए डिफाइन करी जाती है पोटेंशियल एनर्जी, ना कि बॉडी के लिए, इतना ध्यान रखना। क्लियर? दो पॉइंट अपने को क्लियर हो गए कि पोटेंशियल एनर्जी सिर्फ डिफाइन करी जाएगी कंजर्वेटिव फोर्स के लिए, और ये पोटेंशियल एनर्जी जो होती है वो एसोसिएट होती है सिस्टम के साथ, ना कि इंडिविजुअल बॉडी के साथ। ये अपने को क्लियर हो गया। अब अपन उसका डेफिनेशन समझ लेते हैं कि चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी, ये फॉर्मूला बेटा है ना। अब देखो इसके अंदर मैं सारी चीजें यहां पर इंक्लूड कर दूंगा कि change in potential energy is equal to minus of work done by internal conservative forces of the system. देखो सिस्टम भी आ गया कि सिस्टम के लिए डिफाइन है, कंजर्वेटिव भी आ गया कि कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए डिफाइन है, है ना। और जैसे मैंने अभी आपको बताया कि ग्रेविटी और मतलब अगर मैं मार्कर और अर्थ को सिस्टम मानता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली इंटरनल बन जाएगा, ग्रेविटी, ग्रेविटी फोर्स इंटरनल बन जाएगा, है ना। तो इसलिए मैंने लिख दिया इंटरनल कंजर्वेटिव फोर्सेस, ठीक है क्या। अब जाहिर सी बात है कि इतना बड़ा पढ़ना बार बार थोड़ा मुश्किल होगा, है ना। तो इसको मैं आप लोगों के लिए बिल्कुल सिंपल बना देता हूँ, इस तरह से पढ़ना हमेशा कि change in potential energy is equal to minus of work done by conservative forces, इस तरह से याद रख लो बस। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं ना, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं ना। बस ये ध्यान रखना कि कभी लिखा हुआ आ जाए तो के लिए बताया मैंने, है ना। अब इतना टफ अप नहीं है, बिल्कुल सिंपल सिंपल सी चीज़ें, आप इतना वो लोड मत लो इन सब चीज़ों का, है ना, आसान है। बस ये वाला जो फॉर्मूला है ना, इसको अच्छे से याद रखना है। देखो हम लोगों ने WPE में वर्क डन सबसे पढ़ा, सबसे पहले वर्क डन में अपने देखा फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट होता है, राइट। फिर हमने पढ़ा कि work energy theorem, work done by all the forces equal to change in kinetic energy, हमने वो पढ़ा। और अब हम यहाँ पर क्या पढ़ रहे हैं कि change in potential energy is equal to minus of work done by conservative forces. ये तीसरी चीज पढ़ा रहा हूँ मैं आपको, क्लियर है ना। कोई भी बड़ी बात नहीं है, सब आसान चीज चल रही है, ठीक है। हम पोटेंशियल एनर्जी का चेंज देख रहे हैं, change in potential energy is equal to minus of work done by conservative forces, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी किसके लिए डिफाइन है दोस्तों, तो बोलना सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए, और ये सिस्टम के लिए डिफाइन होती है, ना कि इंडिविजुअल बॉडी के लिए। क्लियर, इतना बात क्लियर हो गई। चलो अब अपन आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट इसी के ऊपर बेस्ड है कि पोटेंशियल एनर्जी डिपेंड करती है बेटा फ्रेम ऑफ रेफरेंस में। अगर आप अलग-अलग फ्रेम देख, आ, रेफरेंस लेते हो, रेफरेंस फ्रेम लेते हो, तो पोटेंशियल एनर्जी भी अलग-अलग आएगी, मगर change in potential energy same रहेगी। जैसे कि मान लो ये, ये मैंने हाथ को, इस वाले पाम को मैंने जीरो डिफाइन कर दिया और मैंने इसको उठाया तो ये दस जूल का हो जाएगा मान लो, है ना। इसकी मार्केट की एनर्जी कितनी हो गई, दस जूल, क्योंकि मैंने इसको जीरो डिफाइन करा था तो ये दस जूल हो गई। अच्छा मैं इसको दस डिफाइन करता तो ये बीस हो जाती ना, है ना, क्योंकि मैंने दस ज़्यादा चला था। अच्छा ये मैं पचास डिफाइन करता तो ये क्या होती फिर साठ। अच्छा ये अस्सी डिफाइन करता तो ये क्या होता नब्बे, है ना। तो पोटेंशियल एनर्जी का चेंज फिक्स है, मगर पोटेंशियल एनर्जी का रेफरेंस बदलने पर, समझ गए क्या, पोटेंशियल एनर्जी डिपेंड करती है फ्रेम ऑफ रेफरेंस में। पोटेंशियल एनर्जी का रेफरेंस बदलने पर इस मार्कर की पोटेंशियल एनर्जी भी बदल रही है, मगर चेंज फिक्स है, ठीक है। तो potential energy depends frame of reference पर करती है, but change in potential energy independent of frame of reference होती है। ये बात अपने को क्लियर हो गई, क्लियर, ठीक है ना। इसीलिए पोटेंशियल एनर्जी पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो तीनों हो सकती है, डिपेंड्स ऑन रेफरेंस लाइन, कि आप रेफरेंस लाइन कहां पर चुनते हो, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना, रेफरेंस लाइन का मतलब क्या होता है, पोटेंशियल एनर्जी जीरो का चुनना, ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी जीरो होना, ठीक है। तो भैया ये अपने पास हो गया पोटेंशियल एनर्जी का कॉन्सेप्ट। ध्यान रखना रेफरेंस लाइन अपने को चुनना होगी, कभी भी किसी भी चीज़ की अगर हमें पोटेंशियल एनर्जी लिखना है तो हमें रेफरेंस लाइन चुनना होगी। रेफरेंस लाइन चुनना मतलब पोटेंशियल एनर्जी जीरो डिफाइन करना। क्लियर है क्या? ठीक है, ये बात ध्यान रखना, हम पोटेंशियल एनर्जी का चेंज बता सकते हैं किसी भी बॉडी का, मगर पोटेंशियल एनर्जी नहीं बता सकते।
ठीक है, क्लियर। जैसे कि मान लो मेरी जेब में कितने पैसे हैं आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं पता होगा, है ना। मगर अगर मैं ऐसा कहूँ कि मैंने अभी हज़ार रुपये किसी को दे दिए, चलो हज़ार रुपये का नोट तो बंद हो गया, चलो दो हज़ार रुपये दे दिए, तो अब आप लोग क्या बोलोगे कि सर आपके पास ना जितने भी रुपए होंगे उसमें से दो हज़ार रुपये कम होंगे सर आपके पास। मतलब सर तुम बच्चे समझ रहे हो ना, मतलब बच्चों आप लोग चेंज बता पा रहे हो, आप ये नहीं बता सकते कि मेरे जेब में कितने पैसे, आप ये बोल पा रहे हो कि सर आपके इसमें जितने भी पैसे थे पहले, अब आपके पास सर दो हज़ार रुपये कम होंगे। क्लियर है क्या? तो अपन चेंज डिफाइन कर सकते हैं, है ना, चेंज डिफाइन कर सकते हैं, ना कि पोटेंशियल एनर्जी। मतलब आपको जीरो मानना पड़ेगा ना, आपको मानना पड़ेगा कुछ ना कुछ, है ना। आपको ऐसा बोलना पड़ेगा कि सर आपके पास मान लो दो हज़ार रुपये थे, आपने दे दिए दो हज़ार रुपये, अब आपके पास सर जीरो रुपये बचे, ऐसा बोल सकते हो आप। क्लियर है क्या? चलिए, तो ये ऑल अबाउट हुआ पोटेंशियल एनर्जी। आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया है। ठीक है, मोटा मोटा मैं समझाऊं तो इसमें सिर्फ एक चीज़ अपन ने पढ़ी है कि पोटेंशियल एनर्जी कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए डिफाइन है और फॉर्मूला होता है change in potential energy is equal to minus of work done by conservative forces. इतना ध्यान रखना है अपने को। क्लियर? चलिए अब मैं इसको रफ कर देता हूं। चलिए दोस्तों, तो अब हम देख लेते हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, है ना, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। तो बड़ा सिंपल है कॉन्सेप्ट, सबको पता है, है ना, सब लोगों ने पहले से भी पढ़ रखा है कि ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है। सिंपल ही कहानी कि सर अगर यहाँ पर हम किसी ब्लॉक को रखें, है ना, एम मास का ब्लॉक रखा और हम उसको मान लो एच हाइट ऊपर ले जाएं, है ना, हम उसको मान लो एच हाइट ऊपर ले जाएं, राइट, तो उसकी कितनी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाएगी? तो आपको सबको पता है ना, एम जी एच, ठीक है ना, एम जी एच बढ़ जाएगी, है ना। तो मतलब मैं ऐसा बोलूंगा कि देखो चेंज जो होगा ना, चेंज वो डेली हो जाएगा एम जी एच, है ना, प्लस का एम जी एच हो जाएगा, सबको पता है। तो जाहिर सी बात है अगर मैं इस को, इस लाइन को रेफरेंस लाइन मानूं, मतलब कि पोटेंशियल एनर्जी जीरो मानूं, तो ये वाली पोटेंशियल एनर्जी ऑटोमेटिकली हो जाएगी एम जी एच। क्लियर है क्या सब लोगों को? अच्छा है ना, सबको क्लियर है? बस इतना ही से कॉन्सेप्ट है अपने पास पोटेंशियल एनर्जी का कि अगर मैं इसको जीरो मान लेता हूं तो इस हाइट पर आने के बाद मैं बोलूंगा एम जी एच हो जाएगी। अच्छा एक बात बताओ, अगर मैं इसको मान लूं जीरो ना मानते हुए इसको बोलूं कि ये टू एम जी एच है, तो अब बताओ इस वाले ब्लॉक की क्या पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी जब हम ऊपर ले गए? तो आप बोलोगे सर अब पोटेंशियल एनर्जी होगी, हो जाएगी थ्री एम जी एच, है ना। अगर मैं इसको एट एम जी एच मान लेता तो, तो ये होता नाइन एम जी एच। अच्छा इसको मान लेता माइनस का फाइव एम जी एच, माइनस का फाइव एम जी एच, तो ये क्या होता सर, माइनस के फाइव एम जी एच से एम जी एच ज़्यादा, मतलब कि minus five M G H plus M G H, मतलब माइनस का फोर एम जी एच। सही बात है क्या? अच्छा माइनस एम जी एच मान लेता तो, तो ये होता पोटेंशियल एनर्जी जीरो। तो आपको समझ में आ गई ना, इतनी सी कहानी है बस कि रेफरेंस अगर मैं अलग ले, अलग अलग ले लूँ तो मेरे पास इसकी पोटेंशियल एनर्जी लिखने में अलग अलग आ जाएगी, मगर हाँ चेंज मेरा फिक्स है, चेंज मेरा फिक्स है। क्लियर है क्या अपने को? अरे बोलो ना, अरे बोलो भाई, पक्का चेंज फिक्स अपने को पता है, पक्का क्लियर? चलिए बहुत बढ़िया, है ना। तो अभी रेफरेंस की बात करी है तो अभी हम रेफरेंस की बात भी कर लेते हैं, ठीक है, जल्दी से। देखिए ऐसा है कि यार मैं एक काम करता हूँ, एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता देता हूँ, है ना। जैसे मान लो कि यहाँ पर एक ए पर्सन खड़ा है, यहाँ पर एक बी पर्सन खड़ा है और एक यहाँ पर सी पर्सन खड़ा है और एक ब्लॉक रखा हुआ है यहाँ पर जो कि एम मास का है। क्लियर? अब अगर ए वाला अपने ग्राउंड को रेफरेंस मानता है तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या बोलेगा अगर ये हाइट एच है तो? तो potential energy with respect to A, A के रिस्पेक्ट में, ए के रिस्पेक्ट में इसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या बोलोगे सर? वो हो जाएगा एम जी एच, है ना, क्योंकि वो अपने पैरों को ग्राउंड मानता है। चलो बी वाला अपने पैरों को ग्राउंड मानेगा तो क्या बोलेगा इसकी पोटेंशियल एनर्जी, इस ब्लॉक की पोटेंशियल एनर्जी क्या बोलेगा? तो विथ रिस्पेक्ट टू ब्लॉक बोलेंगे ना अगर हम, विथ रिस्पेक्ट टू बी, तो वो हो जाएगी जीरो, क्योंकि उसकी पैरों के पास पड़ा हुआ है, है ना, तो उसने अपने पैरों पर पोटेंशियल एनर्जी जीरो मानी है तो उसको जीरो बोलेगा। अच्छा अगर सी से पूछूँगा कि भैया सी बताओ तुम्हारे रिस्पेक्ट में कितनी पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी इसकी, तो सी बोलेगा देखो भैया हमारा पैर जो है वो ग्राउंड पर है और ग्राउंड हमने माना है पोटेंशियल एनर्जी जीरो, तो अभी ऐसे झाँक के देखेगा कि हाँ भैया वो एच हाइट नीचे है, तो हम बोलेंगे उसकी पोटेंशियल एनर्जी माइनस का एम जी एच। क्लियर है क्या भाई, क्लियर है क्या? रेफरेंस अलग अलग लोगे तो अलग अलग पोटेंशियल एनर्जी उस ब्लॉक की बोली जा सकती है, मगर चेंज हमेशा सेम रहेगा, ठीक है ना। चेंज मतलब ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, जैसे इस ब्लॉक को अगर मैं यहाँ से उठाकर कुछ भी हाइट ले जाऊँ ना, तो अगर ए वाला देखते रहेगा, ऑब्जर्व करेगा अगर, तो उसके रिस्पेक्ट में भी वही चेंज आएगा जो बी के रिस्पेक्ट में आया, जो सी के रिस्पेक्ट में आया, ठीक है। चलिए तो भैया ये तो हो गया रेफरेंस का खेल। रेफरेंस का खेल है भैया सीधा सीधा कि आप जहाँ पर कहीं पर भी जीरो मान सकते हो, ये बात ध्यान रखना। कहीं अच्छी जगह जीरो मानो तो अच्छा लगेगा आप लोगों को, है ना, और अच्छे से ही मान लो, जीरो ही मानो, मान तो कुछ भी सकते हो वैसे, ठीक है, वो तो आपकी मर्जी है, मगर जीरो मानो तो ज़्यादा अच्छा लगता है ना, आप जल्दी जल्दी आंसर दोगे। चलो है ना, अपन चीज़ों को आसान बनाने के लिए बैठे हैं भैया, टफ नहीं करना। अब एक और चीज़ है कि एक्सटेंडेड बॉडी का क्या करें। एक्सटेंडेड बॉडी की पोटेंशियल एनर्जी पूछी जाती है। तो देखो दोस्तों, जैसे मान लो कि ये एक एल लेंथ का अपने पास रॉड है, इसकी पोटेंशियल एनर्जी लिखनी है, इसका मास एम है। तो आप लोग क्या करना, कभी भी ऐसे क्वेश्चन मिले जो एक्सटेंडेड हो बॉडीज, तो उसका मास आप ना सेंटर ऑफ मास में मान लिया करो। तो इस हिसाब से देखा जाए तो उसका जो हाइट होगा तो वो लिखा जाएगा M G L by two, ठीक है, इस तरह से उसकी पोटेंशियल एनर्जी लिख दी जाएगी। अब अगर मान लो इसी तरह से कभी कभी वो एक्सटेंडेड ब्लॉक भी दे दिया करता है, है ना, ए साइड का, तो ए साइड लेंथ का अगर दे दे पोटेंशियल एनर्जी क्या लिख दोगे फिर, बोल देना sir M G A by two, इस तरह से पोटेंशियल एनर्जी लिख देना। क्लियर है क्या अपने को? पक्का ये अपने को क्लियर हो गया? चलो बहुत बढ़िया।
तो दोस्तों ये अपने पास जो कॉन्सेप्ट है हो चुका है किसका, पोटेंशियल एनर्जी का। बड़ा आसान है। पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, सिंपल सी बात है, एम जी एच, है ना। अपन ने इसको जीरो माना है तो ये जो पोटेंशियल एनर्जी है ये ब्लॉक की कितनी बढ़ गई, तो बोलेंगे सर ब्लॉक की पोटेंशियल एनर्जी बढ़ गई एम जी एच। क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया। तो अब इसको रफ कर देते हैं, है ना। अच्छा अब ना मैं मेडिकल वालों से बिल्कुल भी नहीं पूछ रहा अभी क्वेश्चन। एक क्वेश्चन है वो जो आईआईटी वालों से पूछना है मुझे, ठीक है, सिर्फ आईआईटी वालों को आंसर देना है, ठीक है। अब क्या है ना कि ये प्लेटफॉर्म में मुझे दोनों को साथ में पढ़ाना है, तो इसलिए थोड़ा सा अलग-अलग पूछना पड़ रहा है आपसे, है ना। तो भैया आईआईटी वाले से मैं एक क्वेश्चन पूछूँगा, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, है ना। आपको सोचना है दिमाग में, और कोई बहुत ही दिमाग वाले बच्चे होंगे उसने इस चीज़ को गौर करा होगा, ठीक है, बहुत दिमाग वाले बच्चों ने। तो वो ये है कि सर अभी आपने बोला था पोटेंशियल एनर्जी होती है सिस्टम की, जो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी भी लिखते हो आप सर, वो सिस्टम का होता है सर, इंडिविजुअल बॉडीज का नहीं होता, आपने बोला था, सही बात है ना। तो सर अभी जब आपने यहाँ पर लिखा कि एक ब्लॉक को अपन यहाँ से यहाँ पर ले गए, तो सर आपने बोला कि ब्लॉक की जो, जो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी है वो ब्लॉक की आई एम जी एच, मगर सर यहाँ पर तो अर्थ पर एक ब्लॉक रखा था, असलियत में देखा जाए तो ये ऐसा सीन है ना कि अर्थ के ऊपर एक ब्लॉक रखा था और हम इसको आप एच हाइट ले गए हैं, है ना। हालाँकि ये एच बहुत छोटा है आर से, बहुत छोटा है, और हम इसको एच हाइट ले गए हैं मान लो, ठीक है, हम एच हाइट ले गए। तो सर आपको हकीकत में जो बोलना चाहिए था तो पोटेंशियल एनर्जी जो इसकी इंक्रीज हुई है ना, potential energy, potential energy earth plus block system की बोलना चाहिए थी ना, अर्थ प्लस ब्लॉक सिस्टम की बोलना चाहिए ना कि इंक्रीज हुई। भाई जैसे आपने बोला कि एक ब्लॉक को आपने यहाँ से यहाँ पर ले गए, ये आईआईटी वालों से चल रहा है, ठीक है सवाल। हमने यहाँ पर बोला कि हम किसी ब्लॉक को यहाँ से उठा के यहाँ पर ले गए, ठीक है, तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ गई, ब्लॉक की पोटेंशियल एनर्जी बढ़ गई। अच्छा ये बोलते हैं ना, मगर इसमें गड़बड़ है, समझना ध्यान से। पोटेंशियल एनर्जी बढ़ गई ब्लॉक की, ठीक है, मगर हकीकत में बढ़ना तो अर्थ प्लस ब्लॉक सिस्टम की चाहिए। तो सर दोनों में सही क्या है? तो हकीकत यह है कि ये ही सही है, मगर ये प्रथा चली आ रही है, मगर ये ध्यान से सुनना, अब ये प्रथा चली आ रही है कि potential energy earth plus block system की जो बढ़ेगी, आप ऐसा मान सकते हो कि वो पोटेंशियल एनर्जी ब्लॉक की ही बढ़ी है, ये प्रथा चली आ रही है। हकीकत में तो तुम बोलोगे सर सिस्टम की बढ़ रही है ना, तो सिस्टम की बोलना चाहिए थी। नहीं दोस्तों, एक्चुअली आईआईटी में ऐसा क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। उन लोगों ने भी क्या करा कि potential energy of the block का ही पूछा था, तो उन्होंने एमजीएच ही लिया फिर, ठीक है, तुम समझ रहे हो ना। उन्होंने मतलब वही प्रथा को ही चलने दिया, ठीक है, कि ब्लॉक प्लस अर्थ सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज हो रही है हकीकत में। मगर उन्होंने क्या बोला कि आप ना potential energy of the block ही मानो उसको। अब तुम बोलोगे सर ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, तो देखो शायद इसका रीज़न इस तरह से मैं बोलूँगा कि जब आप इसको यहाँ पर से यहाँ पर ले गए, ठीक है, तो ये बिल्कुल वैसा है ना कि जैसे आपने एक पत्थर को यहाँ से ऊपर फेंक दिया, ठीक है, तो अब जाहिर सी बात है अर्थ तो रिकॉइल नहीं करेगी ना, क्योंकि अर्थ का बहुत बड़ा मास है। रिकॉइल मतलब कैसा, जैसे अर्थ आप बुलेट चलाते हो ना, तो गन से जब बुलेट बाहर निकलती है तेजी से, तो आपका हाथ पीछे की तरफ होता है ना रिकॉइल, वैसा। तो जब आप इसको यहाँ से वहाँ पर ले गए, ठीक है, तो जाहिर सी बात है अर्थ थोड़ा नीचे जाएगी, अर्थ तो वहीं पर रहेगी ना, क्योंकि अर्थ का इनफाइनाइट मास है एस मतलब comparable compare to block, block के कंपेयर में अर्थ का इनफाइनाइट मास है। तो जब हम इसको ऊपर ले जाएंगे तो अर्थ बिल्कुल भी नहीं खिसकेगी, और जब भी बिल्कुल भी नहीं खिसकेगी ना, तो हम अर्थ की पोटेंशियल एनर्जी वही की वही रहने देंगे, और हम ये बोल देंगे कि ये ब्लॉक यहाँ से यहाँ पर आ गया तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी में चेंज आ गया। तो एक्चुअली में हम अर्थ प्लस ब्लॉक सिस्टम की जो पोटेंशियल एनर्जी चेंज होगी वो ब्लॉक को ही दे देंगे। क्लियर? ये थोड़ा सा ज़्यादा हो गया ना, आईआईटी वाले बच्चों के लिए था, नीट वाले को तो बिल्कुल भी नहीं सोचना है, ठीक है, आईआईटी वाले बच्चों के लिए। और ये वैसे भी फालतू का सवाल है, वैसे कोई पूछेगा नहीं, ये तो बहुत ही दिमाग वाला, मतलब बहुत ही रेयर में, मतलब दो तीन साल में एक बार मुझे बच्चा दिखेगा ऐसा कि जो ऐसा पूछता है, ठीक है, ये कोई भी नहीं पूछता ऐसा क्वेश्चन, ठीक है ना। चलिए, तो बस इतना यहाँ पर समझाया है कि अर्थ प्लस ब्लॉक सुन लेना, ये जो लाइन सुनोगे इसके बाद ये तुमको समझ में भी आ जाएगा पूरा अच्छे से, जिसको नहीं आया हूँ अभी तक, अब ये सुन लो कि potential energy earth plus block system की जो इंक्रीज हुई है ना, असलियत में वो इंक्रीज आप इसको ही दे दो, इस ब्लॉक को ही दे दो, ठीक है ना। इसलिए हमने यहाँ पर जो चेंज इन एनर्जी लिखी है ना वो ब्लॉक की लिखी हुई है, ठीक है ना, क्लियर है। चलिए, तो अब हम शुरू करते हैं स्प्रिंग पोटेंशियल एनर्जी। चलिए दोस्तों, तो अब हम शुरू करते हैं स्प्रिंग पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है, जल्दी जल्दी खत्म कर लेते हैं, बहुत ईजी है ये तो। स्प्रिंग पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है, देखिए जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर, यहाँ पर स्प्रिंग इस समय है नेचुरल लेंथ पे, है ना, और हमें इस स्प्रिंग को इनिशियल से कुछ फाइनल पोजीशन पर ले जाना है, यहाँ पर, है ना, इस तरह से ले जाना है। तो आप सबको पता है कि वर्क डन क्या लगेगा इतने में, सबको पता है स्प्रिंग का वर्क डन क्या होगा, है ना, क्या होगा, हाफ के एक्स इनिशियल का स्क्वायर माइनस फाइनल का स्क्वायर, याद है ना, एक्स इनिशियल का स्क्वायर माइनस एक्स फाइनल का स्क्वायर, ये सबको पता है ना अच्छे से, है ना, ये बात तो अच्छे से सबको पता होगी, ठीक है।
अच्छा एक बात बताइए, स्प्रिंग का फोर्स कंजर्वेटिव होता है या नहीं? तो जाहिर सी बात है होता है, spring force is conservative force, ठीक है। तो हम ये बोल सकते हैं ना कि ये जो फोर्स, जो ये स्प्रिंग का वर्क डन है, है ना, स्प्रिंग का फोर्स एक कंजर्वेटिव फोर्स है, तो हम ये बोल सकते हैं ये कंजर्वेटिव वर्क डन है, है ना, कंजर्वेटिव वर्क डन है एक्चुअली ये, ठीक है, हम ये बोल सकते हैं। तो अब ध्यान से समझना, तो अगर मुझे पोटेंशियल एनर्जी का चेंज निकालना है यहां से यहां तक लाने के लिए, मुझे क्या निकालना है, अगर पोटेंशियल एनर्जी का चेंज यहां से यहां तक लाने के लिए, ठीक है, तो हम बोलेंगे वो हो जाएगा minus of change in potential energy is equal to minus of work done by conservative forces. अभी हमने पढ़ा था आज के लेक्चर में, है ना, स्टार्टिंग में, तो change in potential energy is equal to minus of work done by conservative forces. तो ये कंजर्वेटिव ही तो है, तो यहाँ पर डाल दो, चलो भैया ठीक है डाल दिया। तो ये हो जाएगा माइनस ऑफ हाफ के एक्स इनिशियल का स्क्वायर माइनस एक्स फाइनल का स्क्वायर, सही बात है। तो अब अगर आप इसे सोल्व करेंगे तो आपके पास आएगा change in potential energy is equal to half K X final का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर। आप बात समझ रहे हैं ना, है ना। अच्छा तुम लोगों से मैं एक बात बताऊं, पूछूं तो एक बात बताओ, डेल यू का मतलब क्या होता है? तो तुम बोलोगे सर वही U final minus U initial, है ना। इसका मतलब क्या होता है भाई, U final minus U initial, है ना। तो तुमको दिख रहा है ये भी फाइनल माइनस इनिशियल है और यहाँ पर भी फाइनल माइनस इनिशियल है, इतना ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पर जो पोटेंशियल एनर्जी में चेंज आएगा दोस्तों, तो वो इस तरह से निकाला जाएगा, पोटेंशियल एनर्जी का चेंज इस तरह से निकाला जाता है, क्लियर। अब एक काम करते हैं, अब हम मान लेते हैं कि भैया इनिशियली अगर वो नेचुरल लेंथ पर होता तो हम बोलते हैं कि इनिशियली उसकी पोटेंशियल एनर्जी मान लो जीरो होती भाई, जैसे अगर यहाँ पर ये इनिशियल वाला पॉइंट है ना, अगर मान लो नेचुरल लेंथ पर होता तो उसकी उस वक्त की पोटेंशियल एनर्जी हमने जीरो मान ली, है ना, इसी नेचुरल लेंथ को हमने रेफरेंस लाइन ले लिया है, है ना, कि यहाँ पर भी पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, सीधी बात है, स्प्रिंग एलोंगेट बिल्कुल भी नहीं है, है ना। तो अब आप देखोगे कि अगर मान लो जो फाइनल वाला है ना वो अब मान लो एक्स डिस्टेंस पर है, तो हमारे पास एनर्जी स्टोर्ड कितनी हो जाएगी इसके अंदर, तो हम बोलेंगे हाफ के एक्स स्क्वायर होगी। आप कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो उसमें, है ना। इनिशियल वाला टर्म यहाँ पर जीरो हो जाएगा ये वाला, और यहाँ से ये वाला जीरो हो जाएगा, तो U final U final is equal to क्या आ जाएगा, हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर, ठीक है। तो इस तरह से बन जाएगा आपके पास। मतलब ये कि नेचुरल लेंथ से अगर हम किसी भी स्प्रिंग को खींचें तो उसके अंदर हाफ के एक्स स्क्वायर एनर्जी स्टोर्ड हो जाती है, है ना। और ये ध्यान रखना एक और बात यहाँ पर कि ये जो एनर्जी है ना, spring potential energy, spring potential energy ये हमेशा ही पॉजिटिव होती है, ऑलवेज पॉजिटिव। अब ऐसा क्यों है भैया, है ना। तो देखो ध्यान से, होता क्या है ना दोस्तों, यहाँ पर कि यहाँ पर आप स्प्रिंग को नेचुरल लेंथ से या तो एक्स इलोंगेट कर लो या उसको एक्स कंप्रेस कर दो, दोनों ही केस में उसके अंदर तो एनर्जी स्टोर ही होगी ना। जैसे अगर आपने उसको दबाया तो आपने एक्सटर्नल वर्क करा तो वो आपका वर्क उसकी पोटेंशियल एनर्जी में स्टोर हो गया। अच्छा, अगर आपने उसको खींचा तो भी वो उसकी पोटेंशियल एनर्जी में स्टोर हो गया। सही बात है क्या? मतलब आपका जो वर्क है वो उसकी एनर्जी में स्टोर होगा ना, तो आप उसको दबा दो या खींच दो, दोनों ही केस में क्या होगा, उसकी पोटेंशियल एनर्जी स्टोर हो जाएगी। क्लियर है क्या ये वाली बात, है ना? तो अगर आप उसको खींचो या दबाओ, स्प्रिंग पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाती है, स्टोर ही रहती है, मतलब वो हमेशा पॉजिटिव ही मिलेगी आप लोगों को। क्लियर है क्या इतनी बात? चलिए भैया बहुत बढ़िया। अच्छा, इसमें जो क्वेश्चन पूछते हैं वो किस तरह से पूछेंगे, बिल्कुल सिंपल ही है ना, जैसे आपको वर्क डन में पूछा जाता था, बिल्कुल सिंपल सिंपल पूछेंगे, ठीक है। जैसे आपसे क्या बोलेगा कि भैया यहाँ पर एक स्प्रिंग है, ये नेचुरल लेंथ पे है, है ना। मान लो कि भैया हमने इसको एक्स एलोंगेट करा तो हमें 10 जूल एनर्जी स्टोर्ड हो गई, 10 जूल एनर्जी स्टोर्ड हो गई। तो बताइए फर्दर एक्स डिस्टेंस एलोंगेट करने पर कितनी एनर्जी स्टोर्ड होती है, ऐसा पूछा गया। मान लो कितनी एनर्जी स्टोर्ड होती है, तो आप क्या बोलोगे भैया, या तो भैया सीधा सीधा फॉर्मूला लगा दो ये वाला, है ना, या फिर आप लोग क्या करो, बिल्कुल ऐसा सोचो, देखिए एक्स इलोंगेट करने में 10 जूल एनर्जी स्टोर हो गई, तो हम बोलेंगे sir 10 joule is equal to half K X square, है ना, क्योंकि एक्स इलोंगेट करा तो हाफ के एक्स स्क्वायर एनर्जी स्टोर होती है, तो बराबर कर दिया। अब बोला गया कि बताइए फर्दर एक्स में कितनी होगी, तो हम ये बोलेंगे सीधे सीधे कि देखिए यहां से यहां तक में जो स्टोर होगी माइनस यहां से यहां तक में जो स्टोर होगी, टोटल, समझ रहे हो ना, इस total minus this is equal to इसकी एनर्जी आ जाएगी। तो सीधे सीधे बोलो कि हाफ के टू एक्स का स्क्वायर मतलब फोर एक्स स्क्वायर और माइनस हाफ के एक्स का स्क्वायर, तो वो आ जाएगा आपके पास three half three K X square is equal to ये एनर्जी होगी। तो अब आपको पता है कि भैया हाफ के एक्स स्क्वायर 10 था तो आंसर आ जाएगा 30 जूल, है ना। तो एनर्जी जो स्टोर होगी वो 30 जूल आ जाएगी। इस तरह से कर सकते हो, या फिर ये वाला फॉर्मूला लगा लो, है ना, या फिर वर्क डन से थोड़ा सा समझ लो, किसी से भी कर सकते हो। क्लियर था, आसान है ना। चलिए दोस्तों, तो अब हम बढ़ते हैं कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी की ओर, ठीक है। अब है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है, छाप लो जल्दी से। चलिए दोस्तों, तो अब हम शुरू करते हैं कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, ठीक है। हेडिंग डालिए जल्दी से, कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, ठीक है, बड़ा आसान है। तो दोस्तों सब लोगों को पता होगा कि work done by all the force, all the force होता है चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर। सबको पता है ये वाली बात है ना कि चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर होता है। अच्छा, work done by all the force मतलब कौन कौन से वर्क डन आ जाएंगे इसमें? सर कंजर्वेटिव फोर्सेस के वर्क डन आ जाएंगे, नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस के वर्क डन आ जाएंगे, प्लस अदर वर्क डन भी यहाँ पर आ जाएंगे, जो कि होगा यहाँ पर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर। सबको क्लियर है? अच्छा दोस्तों, हम लोगों को पता है कि चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी जो होती है वो minus of work done by conservative force होता है। तो क्या हम ये बोल सकते हैं कि work done by conservative is minus del U? ये तो बोल सकते हैं ना हम, जैसे हम लोग ये जानते हैं ना कि del U is equal to minus of work done by conservative होता है, ये हम जानते हैं। तो क्या work done by conservative is equal to minus del U, तो ये हो जाएगा माइनस का डेल यू, और ये माइनस का डेल यू है दोस्तों, तो हम उसको उधर ले जाते हैं, ठीक है, तो प्लस का डेल यू बन जाएगा। तो हम ये लिख सकते हैं कि work done by non conservative force plus work done by other is equal to delta K E plus delta U. इतना समझ में आया क्या? जल्दी बताओ, इतना समझ में आया क्या अपने को? पक्का इतना समझ में आया? तो अब ध्यान से समझना, अब यहां पर लिखना कि if, if only conservative force act, if only conservative forces act, अगर सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस लग रहे हैं सिस्टम के अंदर, ठीक है ना, ठीक है, सिस्टम के अंदर अगर ओनली कंजर्वेटिव फोर्सेस लग रहे हों या फिर work done by non conservative और अदर, अदर का, अदर फोर्सेस का वर्क डन या नॉन कंजर्वेटिव फोर्स का वर्क डन अगर जीरो हो, या तो ये वाला केस हो ऊपर वाला है ना, या फिर ये वाला, दोनों बात एक ही है कि अगर या तो सिंपल सी बात है कि सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस एक्ट हो रहे हो या फिर नॉन कंजर्वेटिव फोर्स और अदर फोर्सेस का वर्क डन जीरो हो, तो ये वाला पूरा जो पोर्शन है वो जीरो हो जाएगा। और अगर ये पूरा जीरो हो गया दोस्तों, तो ध्यान से समझना, ध्यान से समझना कि ये हो जाएगा zero is equal to delta K E is plus delta U. सही बात है क्या? अब ध्यान से समझना, डेल्टा के ई क्या होता है sir? Final minus initial kinetic energy, और ये भी फाइनल माइनस इनिशियल। अच्छा, ये भी फाइनल माइनस इनिशियल, ये भी फाइनल माइनस इनिशियल, तो फाइनल को इधर रहने दो, माइनस इनिशियल के दोनों को यहाँ पर पटक दो, तो अपने पास क्या बन जाएगा? देखो ध्यान से, ये बन जाएगा अपने पास U initial plus K E initial is equal to U final plus K E final. It means, अच्छा सबको पता है कि potential energy plus kinetic energy के सम को ही हम बोलते हैं मैकेनिकल एनर्जी, सबको पता है ये वाली बात है ना। तो अपने पास यही चीज बन, बन गई कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, ठीक है ना, कि initial mechanical energy is equal to final mechanical energy, है ना। तो ये अपने पास डेरिवेशन हो गया, ठीक है। इसी को हम बोलते हैं कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, ये बात ध्यान रखना।
ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अच्छा, इसी से हमको क्या पता चल गया कि मैकेनिकल एनर्जी यहाँ पर क्या हो गई, कांस्टेंट है। मैकेनिकल एनर्जी यहाँ पर क्या हो गई, कांस्टेंट है। और अगर मैकेनिकल एनर्जी दोस्तों यहाँ पर कांस्टेंट है तो हम ये बोल सकते हैं ना कि अगर पोटेंशियल एनर्जी बढ़ी तो काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, घटना चाहिए, और अगर पोटेंशियल एनर्जी घटी तो काइनेटिक एनर्जी को क्या होना चाहिए, बढ़ना चाहिए। तो हम सीधे सीधे ये वाले कॉन्सेप्ट भी यूज करते हैं, कर सकते हैं जनरली, ठीक है ना। हम या तो ये करें, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, या फिर हम इस तरह से समझ लें कि पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रही है तो काइनेटिक एनर्जी घटेगी, और काइनेटिक घटी तो पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रही होगी, है ना। कई बार ऐसा भी होगा कि पोटेंशियल एनर्जी घट रही होगी, पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रही होगी। सर ये कैसे होगा? तो सुनो, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी घट रही होगी और स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रही होगी, ऐसा हो सकता है ना, है ना। मतलब एनर्जी आपस में कंजर्व होना चाहिए, बस इतना ध्यान रखो आप तो कि एनर्जी कंजर्व होना चाहिए तब, क्लियर। तो ध्यान रखना ये कब एप्लीकेबल है, पहले तो ये ध्यान से समझ लो, ये बहुत सही चीज़ है, ये बात तो क्लियर है, मगर ये कब एप्लीकेबल है वो भी ध्यान से समझना भाई। ये एप्लीकेबल तभी है जब कंजर्वेटिव फोर्सेस लग रहे हो बस। अगर हमारे सिस्टम के अंदर, पहली बात तो सिस्टम आप कंसिडर करना आपको आना चाहिए, है ना। सिस्टम हम क्या ले रहे हैं, हमारे सिस्टम के अंदर अगर कंजर्वेटिव फोर्सेस लग रहे हों, सिस्टम के अंदर की बात कर रहा हूं मैं, बाहर का फोर्स तो लगना ही नहीं चाहिए, पहली बात, है ना। मैं अभी आपको यहाँ पर लिखाऊंगा कुछ, कुछ, कुछ पॉइंट जिससे कि यहाँ पर ये, जहाँ पर ये एप्लीकेबल नहीं होता, ठीक है। तो सबसे पहले बात हमको यहाँ पर क्या ध्यान रखना है, तो यहाँ पर लिख देना पॉइंट टू रिमेंबर। क्या लिखना है अपने को कि यहाँ पर सिर्फ it is applicable only for conservative force, internal conservative force, ठीक है ना, ऑफ द सिस्टम। और अगर नॉन कंजर्वेटिव फोर्स लग रहे हैं सिस्टम के अंदर, अगर लग रहे हैं तो उनका वर्क डन जीरो होना जरूरी है। देखो इंटरनल नॉन कंजर्वेटिव फोर्स लग रहे हो तो शौक से लगे, हमको कोई दिक्कत नहीं है, मगर उनका वर्क डन जीरो होना चाहिए, ठीक है। या तो वो लगे ही नहीं तो ये भी, तो ये अपना आराम से लगा सकते हैं, या तो वो लगे तो उनका वर्क डन जीरो होना चाहिए, ठीक है ना। सर ये कैसे पॉसिबल है, तो सुनो मेरी बात ध्यान से, बड़ा सिंपल कहानी। जैसे कि मान लो हमने यहाँ पर एक सिस्टम ले लिया इस तरह से, है ना। तो अब मान लो कि मैंने इसको नेचुरल लेंथ से यहाँ पर कंप्रेस कर दिया था, ठीक है। तो मैंने जब कंप्रेस करके जब छोड़ा तो मैंने बोला कि बताइए काइनेटिक एनर्जी क्या होगी। तो सुनो मेरी बात ध्यान से, अब तुम देखोगे कि अगर मैं सिस्टम मानूं तो सिस्टम मेरे पास क्या होगा, ये पूरा एक सिस्टम होगा, ये पूरा एक सिस्टम होगा मेरे लिए, है ना। क्वेश्चन पर, क्वेश्चन में मेरा ये पूरा सिस्टम होगा। तो अब मेरी बात ध्यान से समझना कि सिस्टम के अंदर अगर मैं बात करूं तो इसमें एक फ्रिक्शन यहां लग रहा होगा, है ना, और इसमें फ्रिक्शन यहां लग रहा होगा, इस तरह से होगा भाई। इस ऊपर वाले को चलाने वाला उधर की तरफ फ्रिक्शन ही तो होगा। तो तुम बोलोगे सर फ्रिक्शन जो होगा यहाँ पर स्टेटिक होगा, और ये अगर मतलब इसमें सफिशिएंट फ्रिक्शन है, मैं ऐसा बोल रहा हूँ, है ना, इन दोनों के बीच में सफिशिएंट फ्रिक्शन है अगर मैं ऐसा बोल रहा हूँ, ठीक है। तो जाहिर सी बात है इन दोनों में स्टैटिक फ्रिक्शन लगेगा दोस्तों, ये बात तो क्लियर है ना, क्लियर है ना, बराबर, इन दोनों में स्टैटिक फ्रिक्शन लगेगा। तो तुम बोलोगे सर फ्रिक्शन एक नॉन कंजर्वेटिव फोर्स होता है और हमारे सिस्टम के अंदर सर नॉन कंजर्वेटिव फोर्स लग गया, तो, तो सर फिर आप ये नहीं लगा सकते, ऐसा नहीं है। सुनो मेरी बात ध्यान से भाई, इसमें नॉन कंजर्वेटिव फोर्स लगा, मतलब इस, ये फ्रिक्शन लग रहा है, मगर उस फ्रिक्शन का वर्क डन जीरो है। क्यों जीरो है सर? क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा है दोस्तों कि फ्रिक्शन का सिस्टम पर, स्टैटिक फ्रिक्शन का सिस्टम पर वर्क डन जीरो होता है। लेक्चर नंबर वन में बता दिया था मैंने आपको, है ना। और मैंने आपको ये भी तो बोला था कि स्टैटिक फ्रिक्शन का जो वर्क डन है वो फ्रेम पर डिपेंड करता ही नहीं है। मतलब आप इस पर बैठ जाओ, इस ब्लॉक पर बैठ जाओ, इस ब्लॉक पर बैठ के देखोगे कि ऊपर वाला ब्लॉक हमारे रिस्पेक्ट में नहीं चल रहा, तो उसका मतलब क्या होगा कि वर्क डन नहीं होगा। सही बात है ना। स्टैटिक फ्रिक्शन का सिस्टम पर, मतलब स्टैटिक फ्रिक्शन जो है वो फ्रेम के इंडिपेंडेंट होता है, है ना, सिस्टम पर बोल रहा हूँ, ठीक है। सिस्टम पर वर्क डन निकालना हो तो फ्रेम के इंडिपेंडेंट होता है। आप किसी भी फ्रेम से सिस्टम का वर्क डन देख सकते हो, है ना। तो यहाँ पर हमको ये बात पता चल गई कि work done by static friction is work done by static friction on the system is zero, on the system is zero, है ना। और बाकी तुम समझदार हो, ग्रेविटी एक कंजर्वेटिव फोर्स है, स्प्रिंग एक कंजर्वेटिव फोर्स है, तो भैया यहाँ पर हम ये लगा सकते हैं। क्लियर है क्या? अब समझ में आ गया। तो चलिए अब जल्दी से कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखिए, ठीक है। तो पॉइंट नंबर वन कि it is applicable only for conservative forces, ये सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस पर ही एप्लीकेबल रहेगा, पहला पॉइंट, ठीक है। अब लिखिए दूसरा पॉइंट कि नॉन कंजर्वेटिव फोर्स उस सिस्टम के अंदर नहीं लगना चाहिए। अगर नॉन कंजर्वेटिव फोर्स लग रहे हैं तो उनका वर्क डन जीरो होना चाहिए। ये हो गया आपका पॉइंट नंबर टू, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको यहां पर बताया। अब लिखिए पॉइंट नंबर थ्री कि ये एप्लीकेबल तब नहीं होगा जब एक्सटर्नल फोर्स सिस्टम पे लग रहा हो। ये बात ध्यान रखना, मतलब ये कि हमारे सिस्टम पर कोई एक्सटर्नल फोर्स लग रहा होगा तब हमारा ये चीज, ये जो चीज है कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, ये काम नहीं करेगी। क्लियर हो गया क्या? तब सर फिर क्या काम करेगा? तो बोलना वर्क एनर्जी थ्योरम काम करेगी, है ना। ये थर्ड वाला पॉइंट लिखो, लिखो लो अभी, फिर बाद में बताता हूं, है ना। थर्ड वाले को और एक्सप्लेन कर दूंगा। फोर्थ लिखना कि during apply conservation of mechanical energy always take reference line, always take reference line, ठीक है ना। हमेशा रेफरेंस लाइन ले लेना, मतलब पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन कर देना, है ना। मतलब potential energy must be defined first, पहले आपको पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन कर देना during apply conservation of mechanical energy, ठीक है। अब मैं थर्ड नंबर, थर्ड नंबर के पॉइंट को एक बार एक्सप्लेन कर रहा हूं बच्चे, ध्यान से सुन लो। जैसे कि मान लो मैंने आप लोगों को एक क्वेश्चन दिया इस तरह से, मैंने बोला बच्चे कि ये दो किलो का है, आपने बीस न्यूटन का फोर्स लगाया और ये अभी नेचुरल लेंथ पर है, ठीक है, और इसका कुछ के दे दिया आपको दस, ठीक है, के की वैल्यू कितनी दे दी दस। अब मैंने आपसे ये बोला कि बताइए कि जब ये एक मीटर अंदर आएगा तो बताइए ब्लॉक की काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, मैंने ऐसा पूछ लिया मान लो, ठीक है, है ना। ये चलो हमने बोला कि दस सेंटीमीटर, ये point one metre, point one metre जब अंदर आएगा तब बताइए इस ब्लॉक की काइनेटिक एनर्जी क्या होगी। तो तुम बोलोगे देखो सर ग्रेविटी का वर्क डन तो जीरो है, ठीक है ना सर, ठीक है। सिस्टम हमारा ये वाला है। अब सिस्टम में देखा जाए तो स्प्रिंग है, तो स्प्रिंग तो कंजर्वेटिव है, तो बहुत बढ़िया, स्प्रिंग कंजर्वेटिव है। फ्रिक्शन तो है ही नहीं क्योंकि स्मूथ सरफेस ले रखी है मैंने। अब हमारे सिस्टम पर सर ये एक एक्सटर्नल फोर्स है, और अगर एक्सटर्नल फोर्स है तो हम conservation of mechanical energy use नहीं कर सकते। तो अब हम इसकी काइनेटिक एनर्जी निकालने के लिए करें क्या, कि जब ये पॉइंट वन अंदर आ जाएगा तो इसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, क्या करें? तो आप क्या करना, सीधे सीधे डब्ल्यू ई टी लगा देना, वर्क एनर्जी थ्योरम, कि work done by all the force is equal to change in kinetic energy. तो क्या करोगे, किस किस का वर्क लोगे दोस्तों, वर्क लेना स्प्रिंग का, वर्क लेना इसका फोर्स का, और इन दोनों का वर्क का सम जो होगा वो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर हो जाएगा, और आंसर खत्म। क्लियर? तो दोस्तों ऐसे चीज़ों में ना हमारा ये वाला काम नहीं आता, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। या जब अगर फ्रिक्शन विक्शन लग जाए तो हमारे पास ये चीज़ काम नहीं आएगी। ये चीज़ तभी काम आएगी जब हमारे पास सारे फोर्सेस कंजर्वेटिव हैं और सिस्टम पर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लग रहा हो। फिर से मैं बोल रहा हूँ, ये चीज़ तभी काम करेगी जब हमारे सिस्टम पर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लग रहा हो और हमारे सिस्टम के अंदर सारे फोर्सेस कंजर्वेटिव हों, है ना, मतलब फ्रिक्शन विक्शन चीज़ें ना हों, तो हमारे पास ये एप्लीकेबल है, अदरवाइज नहीं काम करेगा। ठीक है, अब आपको क्लियर हो गया ना। चलिए अब मैं आपको इसके ऊपर क्वेश्चन करा देता हूँ और फिर आपको पूरा एकदम प्रैक्टिस हो जाएगा तो समझ में आ जाएगा किस तरह से करना है। ठीक है, चलिए जल्दी से छापो इसको। चलिए दोस्तों, तो अब हम शुरू करते हैं application of conservation of mechanical energy. ठीक है, तो देखिए दोस्तों, अब मान लो आप लोगों को क्वेश्चन दिया गया इस तरह से कि एम मास का ब्लॉक है, हमने उसको एच हाइट से ड्रॉप कर दिया है ना, एच हाइट से ड्रॉप कर दिया, तो बोला यह गया जब वो नीचे पहुंचेगा तो उसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, ये पूछा मान लो आपसे। तो आप कैसे करोगे? तो बिल्कुल सिंपल, देखिए इस पर आप देखो तो ओनली ग्रेविटी लग रही है, ओनली ग्रेविटी लग रही है, और ग्रेविटी एक कंजर्वेटिव फोर्स है। ठीक है भाई साहब, तो आप क्या बोलोगे, अगर ग्रेविटी कंजर्वेटिव फोर्स है तो हम लगा सकते हैं यहाँ पर we can apply, we can apply है ना कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी। ठीक है, तो भैया बिल्कुल इज्जत से लगाते हैं। ठीक है, तो देखो आपको पोटेंशियल, मैंने क्या बोला था, इसको लगाने से पहले आपको पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन करना पड़ेगी। तो भैया आप लोगों ने बोल दिया कि ये वाला अपने पास पोटेंशियल एनर्जी जीरो है मान लो, ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी जीरो इसको ले लो। देखो ले तो आप इस बोर्ड के नीचे इस वाले कॉर्नर को भी सकते हो, कहीं पर भी, मतलब आप कहीं पर भी कुछ भी ले सकते हो पोटेंशियल एनर्जी जीरो, मगर ऐसी जगह पर लो कि आपको आसान हो जाए क्वेश्चन। ठीक है, ऐसे नहीं कि मतलब आपने इसको मान लिया भैया पोटेंशियल एनर्जी जीरो नहीं है सर हमारे पास अब पता नहीं तीन सौ जूल है, तो ऐसा क्यों मानना, फोकट क्यों टफ करना है ना, आप इसको भैया जीरो बोल दो। तो उस हिसाब से आपके पास अब देखिए ये इनिशियल पोजीशन थी और ये फाइनल पोजीशन है, है ना। अब भाई अब हम बोले कि mechanical energy initial is equal to mechanical energy final हो जाएगा, सही बात है। अब लगा दो, चलो इनिशियल मैकेनिकल एनर्जी, तो बेटा इनिशियल में देखोगे तो पोटेंशियल एनर्जी है एम जी एच, है ना। काइनेटिक एनर्जी है जीरो, इनिशियली काइनेटिक एनर्जी जीरो थी, फाइनली जब वो यहाँ पर पहुंचेगा तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगी और काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी हाफ एम वी स्क्वायर। तो देखो आपको आंसर मिल गया, है ना। We is equal to कितना आ जाएगा, इधर से आ जाएगा रूट टू जी एच, मिला आपको आंसर, है ना। आप लोगों ने काइनेमेटिक्स में भी निकाल रखा है, ये सीधे आंसर आ गया, है ना। अच्छा, अब ना ये जो है ना कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, ये तो अपने पूरा इज्जत से लगाया हुआ है, है ना, initial is equal to final पूरा पूरा की पूरा प्रॉपर लगा के। यार आप लोग ना सीधे सीधे ये भी कर सकते हो, जैसे मैंने आपको बोला ना मैकेनिकल एनर्जी कांस्टेंट होगी, अगर इसमें सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्स लग रहा है तो इसमें मैकेनिकल एनर्जी कांस्टेंट होगी, और अगर मैकेनिकल एनर्जी कांस्टेंट है तो सीधी बात है कि जब ये नीचे आ रहा है तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी दोस्तों घटेगी और उसकी काइनेटिक एनर्जी दोस्तों बढ़ेगी। तो अपन सीधे बोलो कि कितनी घटी इसकी पोटेंशियल एनर्जी, तो बोलना एम जी एच, कितनी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी तो बोलना half M V square. Answer खत्म, आंसर खत्म, V is equal to root two G H आ गया आपका। अरे बोलो ना, अरे बोलो, ठीक है। तो दोनों बात एक ही है वैसे, है ना, लगाने का बस तरीका अलग है बस। इसी के बाद तो हमने ये पढ़ा था ना कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी में मैकेनिकल एनर्जी अगर कांस्टेंट हो तो हम सीधे सीधे ये भी बोल सकते हैं, ठीक है। आपको जो चाहो वो लगा लो, ठीक है। चलो जैसे मैं अब आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दे देता हूँ, ठीक है। मैंने आपसे बोला कि भैया बताओ इस वाले केस में और इस वाले केस में अगर मैंने दोनों में ब्लॉक को यहाँ पर रखा तो बताइए जब वो यहाँ पर पहुंचेगा तो उसकी स्पीड क्या होगी। मैंने ये पूछा इसमें भी और इसमें भी, तो क्या बोलोगे आप लोग, ये हाइट एच है मान लो, क्या बोलोगे आप लोग, सर वही है कि भैया यहाँ पर नॉर्मल का वर्क डन तो जीरो होगा और ये पूरी स्मूथ है, ट्रैक स्मूथ दिया हुआ है, है ना, दोनों ही केस में। तो आप लोग क्या बोलोगे कि सर देखिए फ्रिक्शन तो है ही नहीं, बहुत बढ़िया, नॉर्मल रिएक्शन का वर्क डन वैसे भी जीरो है, बहुत अच्छे हैं, तो सिर्फ ग्रेविटी का वर्क डन है जो कि कंजर्वेटिव है, तो यहाँ पर हम क्या लगा सकते हैं वही चीज, या फिर सीधे सीधे बोलो decrease in potential increase in kinetic, और यहाँ पर आप देखोगे तो वही हो जाएगा क्योंकि M G H potential energy घटेगी और कितनी बढ़ेगी kinetic energy, half M V square, तो we is equal to यहाँ पर कितना मिल जाएगा रूट टू जी एच। अब चाहे तुम इसमें पूछो चाहे इसमें पूछो, आंसर तो रूट टू जी एच ही आएगा। समझ में आ गया बात को? मतलब अगर आप किसी बॉल को ड्रॉप कर दो, ठीक है, किसी भी ब्लॉक को ड्रॉप कर दो या इंक्लाइन प्लेन के अलोंग आने दो या किस तरह से भी कैसा भी शेप हो आने दो, वो जब नीचे पहुंचेगा तो उसकी स्पीड होगी रूट टू जी एच, मतलब वही आप एनर्जी से निकाल सकते हो। तीनों ही केस में रूट टू जी एच आ रहा है, है ना। जैसे मैं आपको इसमें और एग्जांपल देता हूँ, है ना, ध्यान से समझते चलना आप लोग, ठीक है। अब जैसे मान लो मैंने इसमें आपसे ये बोल दिया, इसमें मैंने आपसे ये बोल दिया एक क्वेश्चन जो कि बहुत ही फेमस है, है ना, ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, कि हमने एक बिल्डिंग से पत्थर को, एक पत्थर को अलग-अलग तरीके से फेंका, एक बार नीचे फेंक दिया, एक बार इधर फेंका, एक बार इधर फेंका, एक बार उधर फेंका, एक बार इधर फेंका, कुछ इस तरह से हमने अलग-अलग तरीके से फेंका, ठीक है, है ना। और स्पीड सेम ही रखी, फेंकते समय हमने स्पीड तो सेम ही रखी है भैया, कोई दिक्कत नहीं, स्पीड तो हमने सेम रखी है, बस एंगल बदले थे, है ना। तो हमने एक बार वन डायरेक्शन में, एक बार टू डायरेक्शन में, एक बार थ्री डायरेक्शन में, फोर डायरेक्शन में, फिफ्थ डायरेक्शन में फेंका और पूछा आप लोगों से कि जब ये पत्थर ग्राउंड पे टकराएगा तो इसकी स्पीड क्या होगी, जब ये पत्थर ग्राउंड पे टकराएगा तो इसकी स्पीड क्या होगी। अब ये जो क्वेश्चन है ना दोस्तों, ये एनटीएससी में भी आ चुका है सेकेंड फेज में, ठीक है, ये जे डबल ई में भी आ चुका है, नीट में भी आ चुका है, KVPY में भी आ चुका है। तो भैया आप सोच लो, इसने कोई सी एग्जाम नहीं छोड़ी है, है ना, तो ये सब में आ चुका है ये क्वेश्चन। तो, तो चलो करें, कैसे करते हैं देखो। इसने पूछा है कि नेट स्पीड क्या होगी जब वो ग्राउंड पे पहुंचेगा तो। तो भैया नेट स्पीड सभी के केस में ध्यान रहे सेम ही रहेगी। और यही चीज़ दोस्तों मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग के लेक्चर नंबर वन में, है ना, पाँच दस मिनट के अंदर ही बता दिया था यही चीज़, है ना, ये आपको बताया था, याद हो तो ठीक है, नहीं हो तो फिर भैया देख लो वापस से। तो ये हो जाएगा सबकी स्पीड बराबर होगी। ऐसा क्यों है? क्योंकि सर देखो सबकी इनिशियल काइनेटिक एनर्जी देखोगे तो सबकी इनिशियल काइनेटिक एनर्जी तो हाफ एम वी स्क्वायर ही लिखोगे यहाँ पर, और डिक्रीज पोटेंशियल एनर्जी सभी की सेम है, सही बात है क्या? अगर डिक्रीज पोटेंशियल एनर्जी सबकी सेम है और इनिशियल एनर्जी भी सेम सेम थी, जैसे अगर मैं इनिशियल एनर्जी लिखूं तो यहाँ पर क्या हो जाएगी भैया एम जी एच, अगर मैं इसको ग्राउंड को पोटेंशियल एनर्जी जीरो मान लेता हूँ, ठीक है, तो इस समय की अपन एनर्जी लिखेंगे M G H plus half M V square, सही बात है। और ये जब पत्थर नीचे पहुंचेगा तो पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगी, तो क्या हो जाएगी kinetic energy half M V dash का स्क्वायर। अब तुमने किसी भी डायरेक्शन से फेंका हो, हमें कोई फर्क ही नहीं पड़ता, है ना, हमारे भैया एनर्जी में कोई एंगल वेंगल की टर्म नहीं आती, तो हम यहाँ पर सीधे सीधे बोलेंगे कि भैया जो काइनेटिक एनर्जी होगी फाइनली या स्पीड जो होगी फाइनल वाली यहाँ पर पहुंचेगा जब, तो सब की सेम होगी। तो इतना ध्यान रखना, ये सब पत्थर अलग-अलग समय पे पहुंचेंगे, अलग-अलग वेलोसिटी से पहुंचेंगे, मगर उनकी नेट स्पीड जो होगी यहाँ पर पहुंचने की वो सेम होगी। अलग-अलग टाइम पे पहुंचेंगे, ये बात ध्यान रखना, अलग-अलग वेलोसिटीज भी रहेगी। वेलोसिटी मतलब कैसा कि उसकी वर्टिकल डायरेक्शन की और आगे बढ़ने वाली जो वेलोसिटी है, है ना, वो दोनों अलग अलग होगी सभी केस में, मगर नेट स्पीड जो निकाली जाएगी ना वो सेम रहेगी इन पांचों केसेस में, इतना ध्यान रखना, क्लियर। चलिए तो अब हम थोड़ा सा और देख लेते हैं इसका एप्लीकेशन, है ना, तुम्हें समझ में आ रहा है ना। देखो बड़ा आसान होता है इसको लगाना, conservation of mechanical, mechanical energy को। देखो जैसे कि अभी आपने एक और क्वेश्चन करा था एचसीवी में, है ना, याद हो तो आप लोगों को, कि इस तरह से अगर आपको क्वेश्चन दे दिया, ठीक है, यहाँ से ब्लॉक को हमने छोड़ दिया, तो बताइए जब ये यहाँ पर पहुंचा, जब ये यहाँ पर पहुंचा तो कितनी स्पीड होगी इस वक्त, ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे कि मान लो भैया टोटल हाइट एच थी, फोर एच थी, याद हो हमने लेक्चर नंबर फोर में ही दिखाया था, कराया था आपको, है ना, इस तरह से दिया था कि टोटल हाइट फोर एच है ये वाली और ये वाली एच है। तो मैंने बोला था कि बताइए रेंज क्या होगी, मैंने ये पूछा था। तो रेंज से पहले तो वेलोसिटी निकालनी थी, तो आप सिंपली क्या करना, डिक्रीज पोटेंशियल एनर्जी कितनी हुई सर, थ्री एच। तो आप बोलना पोटेंशियल एनर्जी सर डिक्रीज हो रही है, इंक्रीज हो रही है काइनेटिक एनर्जी। तो सर हम बोलेंगे M G into three H is equal to half M V square. काम खत्म दोस्तों, इससे भी मिल जाएगा। उसके बाद आप रेंज निकाल लेना। क्लियर क्लियर। इसी तरह से अगर आपको और भी क्वेश्चन दे दिए थे, है ना, और क्वेश्चन अगर मान लो आपको दे दिया जाए, इस तरह से दे दे मान लो, है ना, इस तरह से दे दे कि एक यहाँ पर एक बॉल है, इस तरह से यहाँ पर हमने धागे से बांध दिया यहाँ पर, ठीक है, हिंज कर दिया। अब जब हमने इसको छोड़ दिया ऐसे करके, ऐसे रख के उसको छोड़ दिया, तो ये छोड़ेंगे तो वो ऐसे करके नीचे जाएगा ना। तो भैया जब ये नीचे आएगा तो बताइए इसकी यहाँ पर वेलोसिटी क्या होगी, ये पूछ रहे हैं, ठीक है, वेलोसिटी क्या होगी। तो क्या बोलेंगे अपन, क्या बोलेंगे बताओ भाई, इसमें रस्सी का जो वर्क डन होगा वो तो जीरो ही है, है ना, क्योंकि वो हमेशा वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है, है ना, और ग्रेविटी सिर्फ लग रही है और ग्रेविटी कंजर्वेटिव है। तो आप क्या बोलोगे, यहाँ पर भी हम सी ओ एम ई लगा सकते हैं। अब सी ओ एम ई लगाएंगे तो क्या बोलेंगे sir, decrease potential increase kinetic. तो सर ये भी तो वैसे ही केस हो गया जैसे इसके पहले हमने बताया था कि किसी भी ब्लॉक को छोड़ो तो नीचे पहुंचता है रूट टू जी एच से, है ना। तो ये भी वैसे ही है कि sir decrease potential energy M G H हो गया, है ना, और increase kinetic energy half M V square. तो आंसर आएगा V is equal to root two G H. Clear है क्या, है ना। इस तरह से अपने पास क्वेश्चन आते हैं। चलो और क्वेश्चन देख लेते हैं अपन इस पे, है ना, स्प्रिंग पर बेस्ड देख लेते हैं अपन। ये देखो स्प्रिंग पर बेस्ड देखें तो कैसा होगा, आपको जैसे सिंपल सा क्वेश्चन पूछा कि हमने यहां पर एक स्प्रिंग को इस तरह से कुछ एक्स नॉट डिस्टेंस कंप्रेस कर रखा था, ठीक है। तो बताइए जब ये ब्लॉक इस नेचुरल लेंथ पर आएगा तब उसकी स्पीड क्या हो जाएगी, ऐसा पूछा। तो क्या करोगे आप लोग, फिर से वही है ना, क्योंकि सर यहां पर ग्रेविटी का वर्क डन लग नहीं रहा और हमारे सिस्टम में सिर्फ स्प्रिंग का फोर्स लग रहा है जो कि कंजर्वेटिव है और ये स्मूथ सरफेस है, है ना। तो भैया आप क्या करें, अब लगा लो कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, ठीक है। देखो वही चीज है यार, कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी लगाओ या फील कर लिया करो कि कौन सी एनर्जी किस में कन्वर्ट हो रही है। तो आप क्या बोलोगे सर अभी जो दबा है ना तो इसमें स्प्रिंग पोटेंशियल एनर्जी स्टोर्ड होगी, तो स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी घटेगी और इस समय पर हाफ एम वी स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाएगी, मतलब कि काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी। आप बात समझ रहे हो क्या, कितना आसान है ऐसा बोलना, है ना। और ये च-, ये चीज़ ज़्यादा अच्छा लगता है हमें भी, है ना। आप वैसे ये भी कर सकते हो कि sir initial mechanical energy is equal to final mechanical energy, ये भी कर सकते हो, हमें इससे कोई मतलब नहीं है ना। आप इनिशियली बोलो कि सर पोटेंशियल एनर्जी है half K X square, kinetic energy initially sir उसमें जीरो है, is equal to finally half M V square kinetic energy हो जाएगी और पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगी। सोल्व करोगे तो आंसर वही आएगा, ठीक है। या तो पूरा इज्जत से ऐसा करके लिखो या फिर सीधे सीधे करो। क्या करो कि सर यहाँ से अभी यहाँ पर देखा जाए तो पोटेंशियल एनर्जी स्प्रिंग की है और यहाँ पर वो काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी, मतलब कि स्प्रिंग पोटेंशियल एनर्जी मतलब हाफ के एक्स स्क्वायर कन्वर्ट हो गया हाफ एम वी स्क्वायर में। सीधी बात, ठीक है कि ना, सही बात है, ठीक है। चलो ऐसे एक और क्वेश्चन देखो, इसी के जैसा बिल्कुल एग्जैक्ट सेम ऐसा अगर आपसे पूछ लिया जाए कि यहाँ पर एक प्लेट के साथ ये स्प्रिंग ऐसे अटैच है, है ना, ये अटैच है, फिक्स्ड है। यहाँ से दूर से एक ब्लॉक आया, वी नोट स्पीड से आया, बहुत तेजी से आ रहा है, ठीक है, उसका मास एम है। तो उसने बोला कि जब ये इससे टकराता है तो टकराते समय कोई एनर्जी का लॉस नहीं करता, मान लो। तो बताइए जब इससे टकराएगा तो इस प्लेट को कितना अंदर कंप्रेस कर देगा, मतलब कि आपसे पूछा गया एक्स मैक्सिमम कितना होगा। तो आप लोग क्या बोलोगे दोस्तों कि सर जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो फाइनली इसकी स्प्रिंग के पोटेंशियल एनर्जी में बदल जाएगी। तो हम ये बोलेंगे कि हाफ एम वी स्क्वायर बदल गया हाफ के एक्स स्क्वायर में, और यहां से आप एक्स निकाल लेना, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है क्या, है ना। अब देखो यार कितना आसानी से, कितनी तेजी से हम क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है ना। मतलब अगर मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व है तो आपका आंसर बहुत तेजी से निकल जाएगा यार, ठीक है, आपको कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगी वर्क एनर्जी थ्योरम की। हाँ, अगर उस क्वेश्चन में मान लो कि फ्रिक्शन दिख रहा है या एक्सटर्नल फोर्स दिख रहा है तो आपको तो वही लगाना है, है ना, वो जनरलाइज है यार, ठीक है, वो तो सबसे इंपॉर्टेंट है। क्लियर। चलो और क्वेश्चन देखिए इसमें अपन, है ना, ये स्प्रिंग के हो गए जैसे दो, और देख लो जैसे स्प्रिंग के और कैसे बन गए। मान लो अभी हमने उस दिन ये वाला क्वेश्चन करा था, याद हो तो हमने बोला था ये जब रिंग जो है मास एम की, ये जब यहाँ पर नेचुरल लेंथ पर आएगी तो उसकी स्पीड क्या हो जाएगी, हमने बोला था। तो यहाँ पर भी हम देखेंगे तो क्या लग रहा है, स्प्रिंग का ही फोर्स है जो भी ये काम करेगा। देखो भैया इसमें तो कोई फ्रिक्शन तो है ही नहीं, स्प्रिंग का फोर्स लग रहा है और ग्रेविटी का तो वर्क डन हो भी नहीं रहा, तो यहाँ पर कंजर्वेटिव ही है, तो अपन लगा सकते हैं सी ओ एम ई, है ना। तो हम बोलेंगे इस वक्त कुछ एक्स एलोंगेट होगा, तो बोलेंगे इस वक्त इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी वो हाफ के एक्स स्क्वायर हो गई, जब इस वक्त आएगा और मान लो वो नेचुरल लेंथ पर आ चुका है तो बोलेंगे सर वो अब कन्वर्ट हो गया हाफ एम वी स्क्वायर में।
ठीक है। अब अगर मान लो कि इस समय पर भी उसके अंदर इलोंगेशन रहता है कुछ ना कुछ, है ना, तो आप क्या लिखोगे कि सर हमारी पोटेंशियल एनर्जी कन्वर्ट हो गई काइनेटिक एनर्जी में और इस समय कुछ पोटेंशियल एनर्जी भी रह गई है, तो बोलना हाफ के एक्स डैश का स्क्वायर। सीधी बात है। इस समय मान लो उसका एलोंगेशन एक्स डैश था तो अपन इस तरह से कन्वर्ट कर देंगे। लगाना वैसे ही है सेम, करने की कोई दिक्कत नहीं, मतलब इसमें सब आसानी है, ठीक है। आपको बस ये समझना है कि कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी कब लग रहा है। क्लियर है क्या? चलो जल्दी से और देख लेते हैं इसमें फटाफट, है ना, और देख लेते हैं इसमें। तो चलिए दोस्तों, अब ये क्वेश्चन मैं आपके सामने ले रहा हूँ, ठीक है ना, ये थोड़ा सा ठीक ठाक क्वेश्चन ले रहा हूँ अब, ठीक है। मैं बता देता हूँ क्वेश्चन क्या है। इस सरफेस में, इस टेबल में एक चेन है इस तरह से, और टेबल जो है वो स्मूथ दिया हुआ है, ठीक है। चेन का जो मास है लेंथ एल है और एल बाई थ्री को उसको लटका रखा है, है ना। अभी हमने इसको पकड़ के पकड़ रखा है, ठीक है ना, होल्ड कर रखा है। और बोला गया कि जब हम इसको रिलीज करते हैं then find the speed of chain when it becomes vertical. जब ये पूरी नीचे आ जाएगी तब बताइए चेन की स्पीड क्या होगी, ये पूछा गया आपसे, चेन की स्पीड क्या होगी। तो अब क्या करें भैया इसमें, तो ध्यान से सोचो इसमें क्या क्या फोर्सेस लग रहे हैं, ये देखो ध्यान से। नॉर्मल लग रहा है, उसका वर्क डन तो जीरो है तो हटा दो। और क्या लग रहा है, ग्रेविटी, भाई ये इसको नीचे लाने वाला कौन है, ग्रेविटी। अच्छा ग्रेविटी एक कंजर्वेटिव फोर्स है, बहुत बढ़िया कंजर्वेटिव फोर्स है सर। और कुछ लग रहा है, नहीं लग रहा, तो भैया कंजर्वेटिव फोर्स लग रहा है अगर, तो हम क्या बोलेंगे, अगर कंजर्वेटिव फोर्सेस है तो भैया हम यहाँ पर कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी लगा सकते हैं ना, सिस्टम पर एक्सटर्नल फोर्स जीरो है इसलिए। तो हम बोलेंगे कि by conservation of mechanical energy हम बोलेंगे कि initial mechanical energy is equal to final mechanical energy. देखिए दोस्तों यहाँ पर हम बिल्कुल इज्जत से लगा रहे हैं ना कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी कि initial mechanical energy is equal to final mechanical energy. तो हमें initial mechanical energy final mechanical energy बराबर करना है, तो मतलब उसके लिए रेफरेंस भी लेना होगा, है ना, इनिशियल और फाइनल का। तो बताइए कि मैं पोटेंशियल एनर्जी का रेफरेंस क्या मानूं। तो देखो मानने के लिए तो आप कहीं भी मान सकते हो, कैसे भी मान सकते हो, है ना। तो आप एक काम करो, चलो आपकी इच्छा हो तो, अगर लग रहा हो तो आप इसको मान लो पोटेंशियल एनर्जी जीरो, है ना। आप कहीं और को भी मानते तो वो भी चलता, हमें तो वो भी चलता, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलो भैया आपने अभी सोचा कि भैया टेबल जो है हमारी उसको पोटेंशियल एनर्जी रेफरेंस जीरो मान लेते हैं, है ना। चलिए बहुत बढ़िया। तो भैया फाइनली जब तुम चेन को देखोगे तो चेन कैसे हो जाएगी, देखो जल्दी, चेन कैसे हो जाएगी, इस तरह से हो जाएगी क्या, वर्टिकली, इस तरह चेन हो जाएगी वर्टिकल, सही बात है।
है ना, एल लेंथ की रहेगी, इस तरह से वर्टिकल हो गई। तो दोस्तों अब मुझे बताना कि फाइनल पोटेंशियल एनर्जी क्या है और इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी क्या है। मैकेनिकल एनर्जी इनिशियल में देखो हम क्या लिखेंगे sir, kinetic energy initial plus potential energy initial, kinetic energy final plus potential energy final. अब पहली बात, काइनेटिक एनर्जी इनिशियल क्या है sir, zero. Potential energy initial क्या है सर, तो सर इस एल बाई थ्री का जो मास होगा ना सर वो होगा एम बाई थ्री, और सर इसका अगर एक्सटेंडेड बॉडी बोलेंगे हम तो इसको एक्सटेंडेड बॉडी, तो सर एल बाई सिक्स पर, एल बाई सिक्स पर इसके पोटेंशियल एनर्जी लिखेंगे, तो M M G H, sir H है एल बाई सिक्स है ना, और सर क्योंकि ये वाला रेफरेंस जीरो था तो इसके नीचे वाली सारी नेगेटिव और इसके ऊपर वाली सारी पॉजिटिव होंगी, तो इसलिए सर इसको नेगेटिव लिख देना। अब सर है क्या, दो मिनट रुकना, हाँ ये इनिशियल एनर्जी है ना, हाँ बिल्कुल सही लिखा अपन ने, ठीक है, इनिशियल हो गया। अब फाइनल लिखो, तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी हम लिख देंगे sir half M V square plus final potential energy. तो फाइनल पोटेंशियल एनर्जी अब इस एक्सटेंडेड बॉडी का तो यहाँ पर होगा एक सेंटर ऑफ मास है ना, और पूरा के पूरा एम मास है तो एल बाई टू पर होगा है ना। तो अब क्या है कि पोटेंशियल एनर्जी जीरो यहाँ पर मानिए तो नीचे नेगेटिव लिखेंगे, तो यहाँ पर लिखा जाएगा माइनस का एम जी एच, एच में लिखा जाएगा एल बाई टू है ना, एल बाई टू नीचे होगा उसका सेंटर है ना, सेंटर ऑफ मास। बस अब इसको सोल्व कर लो, आपका आंसर खत्म हो गया है ना। ये हो जाएगा M G L by two और ये हो जाएगा M G L by eighteen, ठीक है। तो M G L by two तो कॉमन निकाल लो आप और लिख दो one minus one by nine है ना। तो भैया ये हो जाएगा अपने पास हाफ एम वी स्क्वायर के बराबर, एम ने एम को मार दिया तो ये हो जाएगा कितना, देखो जल्दी एट बाय नाइन, और टू से कटेगा तो फोर बाय नाइन, तो फोर बाय नाइन बाहर आ जाएगा टू बाय थ्री के रूप में, तो v is equal to root में v is equal to two by three root G L, ये आपका आंसर आ गया। आसान था क्या, आसान था क्या, क्लियर? ये बिल्कुल मैंने इज्जत से करके दिखा दिया पूरा अच्छे से क्वेश्चन, क्लियर। चलो एक और कर लेते हैं ऐसा, ठीक है। चलिए इसको जल्दी से लिख लो। चलिए दोस्तों तो एक और क्वेश्चन कर लेते हैं हम इस पर, है ना। देखो एक क्वेश्चन जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है, सब जगह पर आता है, ठीक है, आपके टेस्ट में भी आएगा। तो ये क्वेश्चन ध्यान से सुनना, नीट वाले बिल्कुल ध्यान से सुनना, क्योंकि आप लोगों के इसमें ज़्यादा पूछा जाता है ये क्वेश्चन। क्वेश्चन ये बोला गया कि यहाँ पर एक स्प्रिंग है जिसका स्प्रिंग कांस्टेंट के है और यहाँ पर एक मासलेस प्लेट इस तरह से लगी हुई है, है ना। अब हमने किसी एच हाइट से एक ब्लॉक को ऊपर से नीचे गिराया, ड्रॉप कराया, ठीक है, तो वो इसमें कोलाइड करके इसको दबा देता है। तो उन्होंने ये पूछा जब इसको ये दबा देगा तो ये मैक्सिमम कितना दबा सकता है। क्या पूछा उसने कि ये एक्स जो मैक्सिमम होगा, एक्स मैक्सिमम पूछा उसने, मैक्सिमम ये स्प्रिंग कितनी दबेगी नीचे। तुम समझ गए ना क्वेश्चन क्या है। इस ब्लॉक को इसके ऊपर रखा नहीं जा रहा, इस ब्लॉक को इस छोड़ा गया है तो इसकी काइनेटिक एनर्जी भी इसमें हेल्प करेगी इस स्प्रिंग को दबाने के लिए, ठीक है। उसके मास के कारण तो वो दब ही जाएगा, प्लस उसकी काइनेटिक एनर्जी भी उसको दबाने में हेल्प कर रही है। तो आराम से सोचो, बिल्कुल आराम से सोचो। पहले ये देखो कि सिस्टम क्या है, तो सिस्टम हमारे पास ये दोनों मिला के होगा, ठीक है। सिस्टम ये हो गया, बहुत बढ़िया। अब सिस्टम ये दोनों हो गया, बहुत अच्छी बात। अब देखो कि सारे फोर्सेस कंजर्वेटिव है क्या? सर स्प्रिंग कंजर्वेटिव है, ग्रेविटी कंजर्वेटिव है, ठीक है। और यहाँ पर एनर्जी का कोई लॉस नहीं लेने के लिए बोला है आपको, ठीक है। तो आप लोग देख रहे हो कि स्प्रिंग भी कंजर्वेटिव, ग्रेविटी भी कंजर्वेटिव, तो मतलब यहाँ पर हम sir conservation of mechanical energy लगा सकते हैं इजीली, ठीक है। तो दोस्तों अब लगा लेंगे हम कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, और ये लगाने से पहले हम सबको पता है कि आपको रेफरेंस लाइन चुनना होती है। चलो, तो आप लोगों ने बोला इनिशियल सर यहाँ पर है, इनिशियल तो सर यहीं पर है ना, initial mechanical energy, initial mechanical energy is equal to final mechanical energy, है ना। तो भाई इनिशियली तो ब्लॉक यहाँ पर है, अच्छा फाइनली ब्लॉक यहाँ पर आ जाएगा ना, फाइनली तो ब्लॉक यहाँ पर आ रहा है ना, ठीक है। तो भैया अब मुझे बताओ, तुम खुद सोचो, अच्छा पहली बात ये बताओ कि पोटेंशियल एनर्जी रेफरेंस किसको लेना चाहते हो, इसको या इस लाइन को या इस लाइन को? आप कहीं पर भी ले लो, आंसर तो सेम ही आने वाला है, उसकी कोई दिक्कत नहीं है, आप चाहे जहां पर भी ले लो, ठीक है। मगर मेरे ये कहना है मेरा कि आप इसको ले लो, पता है इसको लेने से फायदा क्या होगा, पोटेंशियल एनर्जी इसको जीरो लेते हो, देखो मैं पहले बोल रहा हूँ, आप चाहो तो इसको भी ले सकते हो, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, है ना। मगर मैं इसको लूंगा ना तो इससे फायदा क्या होगा कि आपके पास ना पोटेंशियल एनर्जी जितनी भी आएगी ना तो वो सारी पॉजिटिव ही लिखोगे आप, नेगेटिव लिखने की दिक्कत नहीं आएगी, झंझट नहीं आएगी, ठीक है। तो तुम खुद सोचो, initially mechanical, initial mechanical energy देखते हैं, तो सर इस वक्त इनिशियल है, तो सर इसमें पोटेंशियल एनर्जी होगी, तो सर पोटेंशियल एनर्जी इस वक्त क्या है, तो देखा जाए तो ये जीरो है, तो पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी सर, ये एक्स हो गया, ये एच हो गया, तो बोलेंगे हम M G H plus X, ये initial potential energy. Sir initial kinetic energy कितनी है, तो सर वो तो जीरो है। अच्छा यहां पर देखते हैं, तो यहां पोटेंशियल एनर्जी क्या है, जीरो, काइनेटिक एनर्जी क्या है, जीरो, तो कुछ बचा क्या यहां पर, और कुछ बचा क्या? हाँ बचा, क्या बचा? क्योंकि सर इस समय पर स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी आ जाएगी जो कि हाफ के एक्स स्क्वायर हो जाएगी। सर ये क्लियर है क्या, है ना? तो अब दोनों को बराबर कर दो, तो इनिशियली देखा जाए तो वो ये था M G H plus X, ठीक है। फाइनली देखा जाए तो भैया हो जाएगा हाफ के एक्स स्क्वायर। ये चीज बनेगी आपके पास, एक्स की क्वाड्रेटिक है, सोल्व कर लेना, आंसर आ जाएगा, खत्म, खेल खत्म, इतना ही है। क्लियर? ये बिल्कुल मैंने इज्जत से सोल्व करके दिखाया। अब किसी के मन में आ रहा होगा कि sir decrease potential increase kinetic वाले से करके दिखाओ कॉन्सेप्ट से, है ना भाई, बात तो वही है, उससे मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन का ही तो मतलब होता है वो, ठीक है। चलो करके दिखा देता हूँ ना वो भी, सुनो। डिक्रीज पोटेंशियल कितनी डिक्रीज हो रही है, तो बोलो M G H plus X decrease हुई है ना, क्या बढ़ी उससे, काइनेटिक बढ़ी क्या? नहीं, क्या बढ़ी? स्प्रिंग पोटेंशियल। मतलब कि सर पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज होने से पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज हो रही है, जैसे मैंने आपको पहले बताया था। पर कौन सी पोटेंशियल इंक्रीज हुई? ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। कौन सी पोटेंशियल इंक्रीज हुई? कौन सी पोटेंशियल इंक्रीज हुई? तो बोलना स्प्रिंग पोटेंशियल इंक्रीज हुई, है ना। सेम ऐसा ही एग्जांपल इस तरह से क्वेश्चन दिया जाता है, सेम ऐसे एग्जांपल का आपको क्या करेगा, इस तरह से एक प्लेटफॉर्म पे दे देगा, ऐसे यहां पर इस तरह से स्प्रिंग दे देगा ऐसे, है ना। और यहां पर बोलेगा एक ब्लॉक रखा एच हाइट पर एम मास, तो बोलता है जब इसको हम छोड़ेंगे तो ये स्प्रिंग को कितना दबा देगा। तो मैं तो सीधे सीधे बोलूंगा कि भैया यहां पर ये decrease potential M G H decrease हो रहा है और इंक्रीज क्या हो जाएगी, स्प्रिंग पोटेंशियल, है ना, क्योंकि वो उसको दबा देगा तो पोटेंशियल एनर्जी स्टोर्ड हो जाएगी, है ना। सिंपल सी बात ये है, है ना। कुछ बच्चे ऐसे भी सोच सकते हैं ना कि सर जब ये डिक्रीज होगा ना पोटेंशियल, तो सर जब ये नीचे आएगा तो पहले तो सर इसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही। फिर जो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी वो फिर से स्प्रिंग के पोटेंशियल एनर्जी में बदल जाएगी। समझ में आ रहा है क्या? बिल्कुल ठीक। तो अपन दो बार में करने के बजाय सीधे सीधे क्यों नहीं बोल देते कि यही पोटेंशियल असलियत में उसी के पोटेंशियल में बदलेगी। सेम ऐसे ही कॉन्सेप्ट है कि इसकी पोटेंशियल यहां पर काइनेटिक बनेगी और फिर ये वाली काइनेटिक इस स्प्रिंग को दबाएगी और वो स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी में बदलेगा। दो टुकड़ों में करने के बजाय मैं सीधे क्यों नहीं बोल दूं कि इसकी जो इस वक्त की पोटेंशियल एनर्जी है वो फाइनली स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी बन जाएगी, क्योंकि मोमेंटरली उस वक्त की काइनेटिक एनर्जी जीरो है। क्लियर दोस्तों? तो ये मैंने आपको बिल्कुल डिटेल वाइज में डेप्थ में बता दिया है कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, है ना। आप लोग लगाओ, खूब क्वेश्चन लगाओ, प्रैक्टिस करो, धीरे धीरे प्रैक्टिस करोगे अच्छे हाथ बैठ जाएंगे। मगर ध्यान रखना कुछ क्वेश्चंस जो होंगे जिसमें फ्रिक्शन होगा, जिसमें नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस होंगे या एक्सटर्नल फोर्सेस होंगे, उसमें तो हमारा वर्क एनर्जी थ्योरम ही काम करेगा। तो आज का लेक्चर जो है, आज का लेक्चर आप लोग जब कंप्लीट कर लो तो एक बार ना लेक्चर नंबर 4 वापस से देखना, जहाँ पर मैंने WET बताया है। तो अगर आपको WET और ये दोनों अच्छे से लगाना सीख गए ना, एकदम प्रॉपर पता चल गया ना क्या करना होता है कब, तो भाई साहब आप लोगों को आगे कभी भी दिक्कत नहीं आने वाली फिर। और एक बात और, जितना बस थोड़ा सा यहाँ पर WPE में मेहनत करना पड़ रही है ना, बस WPE में मेहनत कर लो। इसके आगे के जितने भी चैप्टर है ना, सेंटर ऑफ मास, मतलब बहुत ही आसान चैप्टर, मज़ेदार, बहुत आसान, मतलब तुमको इतना कुछ भी नहीं पढ़ना है उसमें, बहुत आसान आसान चलता है, बिल्कुल मक्खन, ठीक है। उसमें बहुत मजा आने वाला है सेंटर ऑफ मास में। और सेंटर ऑफ मास तक अच्छा हो गया तो फिर रोटेशन में तो आपको फील आ जाएगा सब चीज़ का। क्लियर? तो इतना ध्यान रखना कि जितना अभी आप लोग प्रैक्टिस कर लोगे, यहीं पर मेहनत कर लोगे ना, तो आगे आपको कहीं पर भी दिक्कत नहीं आएगी और आपको आगे मेहनत कम भी, कम भी करना पड़ेगी।
अभी अगर आप मेहनत कर लेते हो तो ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आज का लेक्चर अपना कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी के साथ यहीं पर समाप्त होता है। अब जो बचा है वो सिर्फ बचा है पोटेंशियल एनर्जी के थोड़ा सा कॉन्सेप्ट, मतलब इक्विलिब्रियम, कॉन्सेप्ट ऑफ इक्विलिब्रियम ये बच गया है और पावर बच गया है। उसके बाद अपना पूरा चैप्टर खत्म है ना, WPE खत्म। तो अब मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर में, और तब तक के लिए good bye and thank you.